Hello hello hello, 1 2 4 1 2 4, hello, done.
Hello hello hello.
Hello students, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं पूरी उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग बढ़िया, फैमिली में सभी लोग मौज में। हम लोग के पास चल रहा है बूस्टर बैच नवंबर 2023 के लिए। कॉस्टिंग हम खत्म कर चुके हैं, FM का एक सेशन हो चुका है, दूसरा सेशन है। हाँ जी, देखिएगा, सबसे पहले तो मुझे ये बताइए सारे के सारे बच्चे कि कितने स्टूडेंट्स ने, हम लोगों ने कल किया था EBIT, EPS और लीवरेज। मुझे बताइए कितने बच्चे EBIT, EPS और लीवरेज के क्वेश्चन करके आए हैं राइटिंग में? <clears throat> जी जल्दी से बताइए कितने बच्चे EBIT, EPS और लीवरेज के क्वेश्चन राइटिंग में कर आए हैं? जल्दी जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी, बहादुरो। पीयूष, अंजलि, पीयूष, एक तो चैट इतनी तेज भागता है ना कि फिर निकल गया। पीयूष, अंजलि, ध्रुव, विकास, आदित्य, सोनम, लक्षिता, TTVSR हो गया सर। और अरे कहाँ भाग गया, अरे सारे ऊपर चले गए। हाँ, महेंद्र, साक्षी, किशोरी, हरदेव, विशाल, अदिति, सुमित, महक, सिद्धार्थ, हनी, रश्मि, ऋषभ, खुशी, साहिल, ब्रजेश, रागिनी, जीतल, पीयूष, ब्रजेश, आशुतोष, आदित्य, रोहित, महेंद्र, रोहित, रोहित ने 80% किया है, ब्रजेश, गुड्डू, मनीषा, महक और मनीष, ज्योति, वनीषा, दीपिका, पारस और पारस तो कुछ और पूछ रहे थे, अंजलि, सी एस्पिरेंट, वॉकर और जी और बहुत सारे बच्चे, ये सारे के सारे बच्चे कर आए हैं। ठीक है जी, तो ये सारे बच्चे राइटिंग में क्वेश्चन कराएं। राइटिंग में क्वेश्चन करके आपको एक अलग ही कॉन्फिडेंस आ रहा होगा, राइटिंग में क्वेश्चन करके एक अलग ही कॉन्फिडेंस आ रहा होगा। और मुझे लगता है कि आप लोगों को ऐसा लग रहा होगा कि हाँ अब हम एग्जाम में बैठने के लिए तैयार हो रहे हैं इन चैप्टर्स को लेकर। तो ये जो बूस्टर बैच का रिवीजन है ये आपको एक्चुअल में बूस्ट करेगा। 100% कंसेप्ट यहाँ पर चल रहा है, एक एक चीज, एक एक बात जो बच्चा भूल जाता है, हमें पता है कि ये छोटी छोटी बातें बच्चे के दिमाग में क्लिक नहीं होती, वो सारी यहाँ पर डिस्कस हो जाती हैं। इस तरीके के क्वेश्चंस डिजाइन है कि मैक्सिमम एडजस्टमेंट्स कवर हों लिमिटेड क्वेश्चंस के अंदर। तो खैर हम लोग का आज सेशन टू में हम लोग आज करेंगे मैनेजमेंट ऑफ रिसीवेबल पेएबल और ट्रेजरी मैनेजमेंट या कैश मैनेजमेंट। तो हमारे पास क्वेश्चन नंबर 20 से 33 तक रहेगा आज, ये हम लोग आज सोल्व करने वाले हैं। और आपके पास हमारे यहाँ पर बूस्टर बैच आखिर क्या है, इसमें कैसे रहता है, वो मैं बच्चों को एक बार ब्रीफ कर देता हूँ डेली। बूस्टर बैच एक रिवीजन बैच है। एग्जाम से पहले बच्चा कंफ्यूज रहता है कि how to revise और कौन कौन से क्वेश्चन रिवाइज करूँ मैं, क्या ये क्वेश्चन करूं छोड़ दूं, सारे क्वेश्चन तो रिवाइज कर नहीं सकते, राइटिंग में करूं या ऐसे ही पढ़ लूं। तो न्यूमेरिकल में बहुत बड़ा इशू होता है। थ्योरी एक बार को हो जाती है, थ्योरी में आप अगर की पॉइंट्स बुलेट पॉइंट्स पढ़ लें तो उसके आगे का आपके पास हो जाता है, जैसे लो में डेट्स और सेक्शन याद कर लिए। लेकिन न्यूमेरिकल में बच्चा बड़ा फंसता है क्योंकि अलग अलग क्वेश्चन में अलग अलग एडजस्टमेंट होती हैं। तो एक रिवीजन बैच है, ये इंडिया का बेस्ट रिवीजन बैच है। ऐसा रिवीजन बैच यूट्यूब पर दूसरा नहीं है, ये हम ही लोग करवाते हैं हर बार। और इसमें हमने BBQ नाम से यानी बूस्टर बैच क्वेश्चन के नाम से 102 क्वेश्चन इस बार सेलेक्ट किए हुए हैं नवंबर एग्जामिनेशन को टारगेट करते हुए। ये question study mat, RTP, MTP, practice manual, past year question जो ICAI के होते हैं वहां से स्मार्ट सेलेक्टेड क्वेश्चन है, यानी जिन क्वेश्चन में हमें लगता है सारी एडजस्टमेंट आ गई और ये एक्सपेक्टेड है एग्जाम में आएगा। जैसे कोई क्वेश्चन 7 बार एग्जाम में आ चुका है तो उसकी एक्सपेक्टेशन रहती है कि हाँ भाई ये रिपीट हो जाएगा कभी भी। हमारा 1 अक्टूबर को स्टार्ट हुआ है, 7 अक्टूबर को ये खत्म हो जाएगा। 7 लेक्चर का ही टोटल बैच है, 2-2 घंटे के सेशन है। इसके अंदर कोई सेशन 2.5 घंटे भी जा सकता है अगर लेक्चर बड़ा चला गया तो। 1 अक्टूबर को हमने 2 चैप्टर पहले कर लिए थे, EBIT, EPS analysis और लीवरेज। आज हम रिसीवेबल मैनेजमेंट और दूसरा कैश मैनेजमेंट यहाँ पर करने वाले हैं। कंसेप्ट हम लोग जो डिस्कस करेंगे वो 100% करते हैं और न्यूमेरिकल सेलेक्टेड रहते हैं। इसके अलावा अगर आप किसी भी ऑथर की बुक से पढ़ रहे हैं या आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं और आपको लगता है कि अरे ये वाला क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट था, ये भी हमें कर लेना चाहिए, तो बूस्टर बैच में जो भी आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अलग से लगते हैं वो आप बिल्कुल ऐड ऑन कर लेंगे इसके अंदर कि भाई कोई भी अगर आपको क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लगते हैं तो वो आप ऐड कर दें इसके अंदर, उसको भी बूस्टर बैच के साथ ही सोल्व कर लें, उसे भी उसी में मर्ज कर दें। मीडियम स्पीड रहेगी पढ़ाने की, ऐसा नहीं होगा कि बहुत तेज तेज पढ़ाएंगे, कोई फालतू बात नहीं होगी, कोई डिस्कशन नहीं होगा। सेशन स्टार्ट होने से लेकर सेशन एंड होने तक लाइव चैट ऑफ रहेगी और किसी भी तरीके की कोई फालतू बात हमारे पास नहीं रहेगी। ये जो वीडियोज हैं ये यूट्यूब पर पड़ी रहेंगी, हम यूट्यूब से कोई वीडियो डाउन नहीं करते कंटेंट की किसी भी तरीके से। जो वीडियो है वो अवेलेबल है, जो लाइव पढ़ रहा है वेल एंड गुड, जो लाइव नहीं कर रहा वो बाद में रिकॉर्डेड मोड में कर सकता है। हमारा ही नहीं कोई भी बच्चा इसको कर सकता है। ये इस तरह से टारगेट किया गया है कि कोई भी बच्चा जो पेपर देने जा रहा है वो इससे रिवीजन कर सकता है। दूसरी चीज आती है, जिस तरह से हमने क्वेश्चन सोल्व किए हुए हैं, कई सारे बच्चों ने सीखा होगा कि अलग तरीके से क्वेश्चन सोल्व करना, तो अगर आपने अलग तरीके से क्वेश्चन सोल्व करना सीखा है तो आप उसको फॉलो करिए, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। हमारे तरीके पे अपने आप को कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है, लेकिन जो क्वेश्चन सेलेक्ट हमने किए हैं उन्हें करना जरूरी है। इसके बाद में टाइम 5 to 7 है हमारा।
एक बच्चे ये पूछ रहे थे कि नोट्स कहाँ से मिलेंगे। नोट्स बड़ा सिंपल है, हमारे टेलीग्राम चैनल पे आप जाएंगे, CA NAMIT ARORA लिखेंगे तो आपको टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। यहाँ पर पिन किया हुआ है, इसमें ना मैंने कॉस्टिंग बूस्टर और FM booster ये दोनों नोट्स पिन किए हुए हैं। जैसे ही आप टच करेंगे, ये हम कॉस्टिंग बूस्टर पे आ गए, फिर दोबारा से टच करेंगे पिन मैसेज को, ये हम FM booster पे आ गए। ये डाउनलोड हो जाएगा, इसका आप प्रिंट आउट ले लेंगे। इसके अलावा हर लेक्चर के बाद में जो मैं राइटिंग में लिखता हूँ, कुछ भी लिखता हूँ ऊपर से, उसका भी मैं लेक्चर वाइज अपलोड कर देता हूँ कि लेक्चर 1 में ये हमारे रिटन नोट्स थे। लेकिन आपको इसकी नीड नहीं है, आपको बेसिकली नीड है ये जो FM booster batch है इसकी। इसका प्रिंट आउट ले लें, आपके लिए बेटर रहेगा, हेल्पफुल रहेगा जी। अब हम लोगों के पास जो आज है lecture 2, management of receivable और ट्रेजरी एंड कैश मैनेजमेंट, ये हम कवर करेंगे। ज़्यादा टाइम हमारा इसमें नहीं लगेगा क्योंकि ये दोनों चैप्टर ही छोटे हैं। आपको स्टडी मॉड्यूल में कहाँ पर मिलेंगे, तो स्टडी मॉड्यूल में चैप्टर है वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट, उसके अंदर working capital finance, management of receivables, management of payables, management of inventory. Inventory management को कॉस्टिंग चैप्टर में शिफ्ट कर दिया गया है, इसमें EOQ वगैरह निकालना होता है तो वो यहाँ पर नहीं रहेगा। तो management of receivables, management of payable और आपके पास मैनेजमेंट ऑफ कैश और वर्किंग कैपिटल ओवरऑल, ये चैप्टर आपके पास रहेंगे। तो हमने इनको रिसीवेबल और पेएबल्स को एक साथ कर दिया है, कैश मैनेजमेंट अलग से हमने टॉपिक रखा है, और इसके बाद में कल हम वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट करेंगे जो ओवरऑल वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट का क्वेश्चन आता है। तो स्टडी मैट में आपको वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट के अंदर ये चीज देखने के लिए मिलेगी। अब हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं सेशन को। अब आपकी अगर कोई भी बात है, कुछ भी आप कहना चाहते हैं, कोई पॉइंट है, तो आप यहाँ पर बोल सकते हैं। सर बूस्टर क्वेश्चन के साथ आपकी बुक के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी किए सर, इनफ है ना? बिल्कुल बिल्कुल इनफ है, बढ़िया। ये पूछा था कशिश ने। आर्बिट्रेज प्रोसेस कब आएगी बेटा? आर्बिट्रेज प्रोसेस जब कैपिटल स्ट्रक्चर चैप्टर आएगा तब आएगी, उसी के अंदर है ये। और इसके अलावा फैक्टरिंग सर्विस वाला सर थोड़ा अच्छे से करवा देना। बेटा हम तो सभी कुछ अच्छे से ही करवाएंगे। इको में प्रैक्टिकल क्वेश्चन का वेटेज 15 मार्क्स का रहता है और BBQ 12 exam में आ सकता है क्या? अब मुझे पता नहीं 12 कौन सा था। जो भी BBQ है वो सारे ही एग्जाम ओरिएंटेड हैं। BBQ 11 गलत लग रहा है, उसमें EPS के फॉर्मूले में EBIT आना था, not EBT। बेटा EBIT में से इंटरेस्ट माइनस करके वो EBT ही बन जाता है, तो फॉर्मूला गलत नहीं है। और रेगुलर बैच में कुछ ट्रिकी क्वेश्चन मार्क किए थे वो कर लिए सर, इस बार 80 पार। विशाल ने बहुत बड़े कर रहे हैं। विशाल का कहना है कि सर यहाँ पर बूस्टर बैच तो हम कर ही रहे हैं, साथ में जो हमारे पास रेगुलर बैच की बुक है उसके भी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम साथ में करते हुए चल रहे हैं। वेल एंड गुड है। मैं हमेशा ये कहूँगा कि आपको जो भी कुछ और एक्स्ट्रा अलग क्वेश्चन लग रहे हैं कि हाँ कर लेने चाहिए, वो साथ के साथ करते चलिए। बाकी FM आपकी यहाँ पर साथ के साथ ही खत्म हो जाएगी, इसके बाद सीधे आप पेपर में बैठ सकते हैं।
और इन्वेंट्री मैनेजमेंट नहीं है क्या FM में? इन्वेंट्री मैनेजमेंट बेटा EOQ होता है, EOQ और स्टॉक लेवल्स वो आपका कॉस्टिंग में कवर हो जाता है। ओके, तो मेरे ख्याल से यहाँ पर पॉइंट सारे क्लियर हो गए और कोई पॉइंट इसमें नहीं है। ठीक है, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का सेशन और लाइव चैट को मैं कर रहा हूं यहां पर बंद। जी देखिएगा, हमारे पास जो वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट है, वर्किंग कैपिटल, इसके अंदर आपकी करंट एसेट्स और करंट लायबिलिटीज का नेट बैलेंस आता है। तो करंट एसेट्स में आपके पास स्टॉक आ जाते हैं। स्टॉक के अंदर raw material, WIP, finish goods तीनों स्टॉक आएंगे। कैश एंड बैंक बैलेंस आ जाता है आपके पास। इसके बाद में आपके पास आ जाते हैं डेटर्स या रिसीवेबल्स। रिसीवेबल्स डेटर से बड़ी फॉर्म होती है। रिसीवेबल्स के अंदर डेटर्स और बीआर दोनों कवर होते हैं। इसके बाद में आपके पास शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट वगैरह आ जाते हैं, वो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट के अंदर रख लिए जाते हैं। तो जनरली स्टॉक, कैश और डेटर ये तीन चीजें हमारी रहती हैं। उसके अलावा प्रीपेड भी हैं, बहुत सारी चीजें हो सकती हैं, पर मेन तीन ये रहते हैं। तो इन्होंने स्टॉक के लिए सिर्फ रॉ मटेरियल स्टॉक का इन्वेंट्री मैनेजमेंट चैप्टर रखा हुआ है, जो EOQ और लेवल सेटिंग है, तो यहाँ पर FM में कवर नहीं है, वो कॉस्टिंग के अंदर चैप्टर नंबर 2 मटेरियल कॉस्ट में कवर है। इसके अलावा कैश एंड बैंक यहाँ पर कवर है। यहाँ पर ये इसका बजट बनवाते हैं कि बजट बना के देखिए, और दो प्लान्स हैं उसके अंदर। और डेटर्स के अंदर ये एनालाइज करते हैं कि हमें डेटर्स को उधार देना है या नहीं देना है, अलग अलग क्रेडिट पॉलिसी से हमारे ऊपर क्या फर्क पड़ेगा। इसके बाद में आता है हमारे पास करंट लायबिलिटीज में क्रेडिटर्स आते हैं, बैंक ओवरड्राफ्ट आता है और आपके पास में आउटस्टैंडिंग वगैरह। तो ओवरड्राफ्ट वगैरह तो कैश एंड बैंक में इन्होंने कवर किया। और क्रेडिटर्स के अंदर यहाँ पर सिर्फ एक ही स्टडी मैट में क्वेश्चन है और आरटीपी में भी वही क्वेश्चन आता है कि क्रेडिटर अगर हमारे सामने है तो हम उससे डिस्काउंट लें या ना लें, बस एक ही क्वेश्चन। तो इस तरीके से इसको एक कवर करेंगे। उसके बाद ओवरऑल पूरी वर्किंग कैपिटल एस्टिमेशन कैसे की जाए वो बड़ा चैप्टर रहता है जो हमारे पास कल कवर होगा। आज हम कैश एंड बैंक और डेटर्स को कवर करने वाले हैं। तो डेटर्स मैनेजमेंट के अंदर बड़ा सिंपल सा जो प्रैक्टिकली मार्केट में क्वेश्चन रहता है वो रहते हैं डेटर्स मैनेजमेंट के अंदर, मैनेजमेंट ऑफ रिसीवेबल्स की whether credit should be allowed और नॉट। ये चार क्वेश्चन है मेन। तो क्या हमें क्रेडिट देना भी चाहिए या नहीं? मान लीजिए आपका कंपटीशन नहीं है मार्केट में, आपकी मोनोपोली है, तो आप क्रेडिट पे क्यों देंगे, एडवांस पे देंगे। अब आप एक बात बताइए, हम लोग जो टीचर्स लोग हैं वो अपनी क्लासेज क्या क्रेडिट पे देते हैं या पहले ही पेमेंट ले लेते हैं? पहले ही पेमेंट ले लेते हैं। तो डेटर्स मैनेजमेंट के अंदर सबसे पहला क्वेश्चन ये रहता है कि क्रेडिट दिया भी जाना चाहिए या नहीं। तो अगर मार्केट में आपकी मोनोपोली है कोई जरूरत नहीं है, इकोनॉमी साउंड है तो कोई जरूरत नहीं है। लेकिन अगर इकोनॉमी कॉम्पिटिटिव है या इकोनॉमी इतनी स्ट्रांग नहीं है कि जो आपके सप्लायर्स हैं उनके पास फंड्स की शॉर्टेज है, अगर आप उधार नहीं देंगे तो सामान बिकना ही बंद हो जाएगा, क्योंकि सप्लायर के पास रिसोर्सेज ही नहीं है, फंड्स ही नहीं है। तो कई बार अपनी तरफ से लिक्विड फॉर्म में पैसा बहाना पड़ता है, यानी स्टॉक में पैसा आपको लगाना पड़ेगा, डेटर्स में आपको पैसा लगाना पड़ेगा। तो क्रेडिट अलाउ किया जाए या नहीं किया जाए देखा जाएगा। अगर आपको लगता है कि इससे आपकी सेल बढ़ेगी, प्रॉफिट बढ़ेगा, गुडविल बढ़ेगी तो दे देना चाहिए, अदरवाइज नहीं देना चाहिए।
To whom credit should be allowed, credit किसको देना चाहिए। तो जैसे आप देखेंगे बैंक वालों के पास आजकल क्या तरीका रहता है, सिबिल चेक करते हैं, आपका सिबिल स्कोर क्या है, आपकी क्रेडिबिलिटी क्या है। इसी तरीके से जो सप्लायर होते हैं वो भी अपने डेटर्स की पोजीशन देखते हैं कि उनकी कितने साल से उनकी फर्म चल रही है, कितने सालों से वो काम कर रहे हैं और उनसे कितने सालों से वो सामान खरीद रहे हैं, उन्होंने और जो सप्लायर्स हैं उनके कभी पैसे तो नहीं मारे, कभी गुडविल खराब तो नहीं है, और कितना स्टॉक वो लेंगे। उनको स्टॉक ज़्यादा लेंगे तभी उधार देने का फायदा है, थोड़ी अमाउंट का उधार देने का कोई फायदा नहीं है। तो क्रेडिट किसको देना चाहिए, ये चीज़ इसके अंदर चेक की जाती है। How much amount of credit should be allowed, कितने रुपए का क्रेडिट दिया जाना चाहिए, क्योंकि भाई कोई क्रेडिटर है आपको उसको 10 लाख 20 लाख, तो उसकी लिमिट सेट की जाएगी कि इतने रुपए तक का उधार दे सकते हैं। And how much credit period should be allowed, कितना क्रेडिट पीरियड दिया जाना चाहिए। इस क्वेश्चन का जवाब डेटर्स मैनेजमेंट के अंदर रहेगा। जो आपका न्यूमेरिकल है, ये थ्योरेटिकल है सब कुछ, जो न्यूमेरिकल है वो सिर्फ इसी बात पर फोकस रहता है कि क्रेडिट पीरियड कितना अलाउ किया जाना चाहिए। तो अलग अलग क्रेडिट पीरियड में हमारी कितनी सेल होगी, कितना हमारा खर्चा आएगा और हमें ओवरऑल प्रॉफिट कितना होगा, वो यहाँ पर चेक किया जाता है। इसके अंदर हमारे पास क्रेडिट पॉलिसी को इवेल्युएट किया जाएगा, यानी न्यूमेरिकल सिर्फ एक ही लाइन पर है कि कितनी पीरियड का क्रेडिट दिया जाना चाहिए। तो हमारे पास क्या रहेगा, क्वेश्चन आपको बता देगा कि हमारी एग्जिस्टिंग सिचुएशन ये है, हमारे पास एक ऑप्शन है, जैसे मान लीजिए अभी हमने 30 डेज का क्रेडिट दे रखा है, एक ऑप्शन है 45 डेज का क्रेडिट कर दें, एक ऑप्शन है 60 डेज का क्रेडिट कर दें। तो अलग अलग ऑप्शंस के अंदर हमारी एनुअल सेल कितनी होगी हम सबसे पहले ये लेंगे, इसमें से वेरिएबल और फिक्स खर्चा हम माइनस करेंगे। तो जैसे ही आप क्रेडिट सेल में से वेरिएबल और फिक्स खर्चा माइनस करते हैं, आपके पास प्रॉफिट निकल आता है। अब इसके बाद में वो चीजें आती हैं जो क्रेडिट देने की वजह से क्रिएट होती हैं, जैसे कि आपके बैड डेट तभी होंगे जब आपने क्रेडिट दिया होगा। आप कैश डिस्काउंट का ऑफर तभी करोगे कि भाई कैश में लोगे तो आपको इतने का पड़ जाएगा, क्रेडिट पे लोगे तो इतने का, या फिर 2 महीने का उधार है, आप अगर 15 दिन में पैसे देते हो तो हम आपको कैश डिस्काउंट ऑफर कर देते हैं। तो ये तभी पॉसिबल है जब आप क्रेडिट दे रहे होंगे। इसके अलावा जो भी आपने क्रेडिट दिया है उसका एडमिनिस्ट्रेशन करना पड़ता है। एडमिनिस्ट्रेशन कैसा सर? जितने भी लोगों को आपने उधार दिया उनको रिमाइंडर देने पड़ते हैं, कई बार उनके यहाँ से चेक कलेक्ट करने के लिए, कैश कलेक्ट करने के लिए आपको अपने बंदे भेजने पड़ेंगे और इनकी पूरी अकाउंटिंग आपको रखनी पड़ेगी, इनके बैलेंस कितने हैं, बैलेंस हाइक तो नहीं हो गया, कितने दिन हो गए हैं, रिमाइंडर भेजो, मेल भेजो, फोन करो, तो ये सब आपको मैनेजमेंट करना होगा, उसमें एडमिनिस्ट्रेशन में खर्चा लगेगा। तो पहले हम क्रेडिट सेल में से वेरिएबल और फिक्स कॉस्ट माइनस करेंगे, इसके बाद में बैड डेट, कैश डिस्काउंट और एडमिन कॉस्ट माइनस होगी, फिर हमारे पास आ जाएगा एक्सपेक्टेड प्रॉफिट। एक्सपेक्टेड प्रॉफिट के बाद में हमारे पास क्वेश्चन या तो आपको लिख कर देगा अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कितनी लग रही है आपकी, या फिर आपको लिख कर देगा कॉस्ट ऑफ फंड कितना लग रहा है, या फिर आपको लिख कर देगा रिक्वायर्ड रिटर्न कितनी लग रही है। तो required return, cost of fund या फिर अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, इन तीनों में से कोई एक नाम लिखा हुआ मिलेगा। इसका मतलब होता है कि जो हमने क्रेडिट देकर अपना पैसा डेटर्स में फंसाया, अगर वही पैसा हम बैंक में रखते तो हमें कितना इंटरेस्ट मिल सकता था। जैसे मान लीजिए मेरे 5 लाख रुपए डेटर्स में फंसे हैं 30 डेज का उधार है और बैंक वाले 20% रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रहे हैं, तो 5 लाख 30 डेज और 20%, तो इसका मतलब बैंक से मुझे 8219 की रिटर्न मिल जाती है। तो यहां पर मैं तभी काम करूंगा जब मुझे 8219 से ज्यादा रिटर्न मिलेगी। तो जैसे ही आपके एक्सपेक्टेड प्रॉफिट आएगा उसमें से आप कॉस्ट ऑफ फंड माइनस करेंगे और आपके पास आ जाएगा नेट बेनिफिट। अगर क्वेश्चन में टैक्स दिया है तो फिर हम टैक्स माइनस करके नेट बेनिफिट आफ्टर टैक्स बना लेंगे। जनरली क्वेश्चंस में टैक्स नहीं दिया होगा तो क्वेश्चन यहीं पर आपका खत्म हो जाएगा। अब जैसे ही टैक्स की बात आएगी तो आपके पास में जो रिक्वायर्ड रिटर्न या कॉस्ट ऑफ फंड रहेगी वो दो तरीके से दी जा सकती है। एक आपके पास दी जाती है कॉस्ट ऑफ फंड, लिख लेता हूं मैं, ठीक है, कॉस्ट ऑफ फंड सिर्फ इतना लिखा हुआ है 15%, ठीक है। तो इसे हम मानते हैं कि प्री टैक्स, प्री टैक्स यानी बिफोर टैक्स, ये बिफोर टैक्स है। अगर कुछ नहीं लिखा हुआ तो बिफोर टैक्स मानेंगे। तो हम क्या करेंगे, एक्सपेक्टेड प्रॉफिट जैसे ही आपका आएगा उसके बाद में कॉस्ट ऑफ फंड को माइनस कर देंगे, क्योंकि हम इसको बिफोर टैक्स प्री टैक्स मानकर चलते हैं, ठीक है। उसके बाद टैक्स माइनस हो जाएगा। कई बार आपको लिखा हुआ मिलेगा cost of fund after tax, तो cost of fund after tax अगर 15% है तो ऐसी सिचुएशन में हमें क्या करना होगा, जैसे ही आपका एक्सपेक्टेड प्रॉफिट आ गया यहां पर, इसमें से पहले आप टैक्स माइनस करोगे, टैक्स माइनस कर दिया, अब आ जाएगा एक्सपेक्टेड प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, फिर इसमें से आप कॉस्ट ऑफ फंड माइनस करोगे, फिर आपके पास नेट बेनिफिट आफ्टर टैक्स आ जाएगा। यानी ध्यान रखने वाली क्या बात है, सिर्फ इतनी सी बात ध्यान रखनी है कि अगर cost of fund, opportunity cost, required return जो भी नाम देते हैं वो आफ्टर टैक्स है तो पहले टैक्स को माइनस करेंगे, और अगर कुछ नहीं लिखा हुआ तो प्री टैक्स माना जाएगा। ये हमारी टोटल अप्रोच होती है और ये बिल्कुल आसान तरीका रहता है, आराम से क्वेश्चन हो जाता है। इसमें हार्डली आपके 5 to 7 minute लगते हैं और क्वेश्चन 5 मार्क्स से लेकर 10 मार्क्स तक का आपको एग्जाम में इसका मिल जाता है। अगर टैक्स दिया है तो कॉस्ट ऑफ फंड अगर बिफोर टैक्स है तो बिफोर टैक्स माइनस होगी, अगर आफ्टर टैक्स है तो ये पहले टैक्स माइनस होगा, उसके बाद में आपकी कॉस्ट ऑफ फंड माइनस होगा। अब इसके बाद में एक पॉइंट आता है कि आखिर कॉस्ट ऑफ फंड निकाला कैसे जाएगा। तो कॉस्ट ऑफ फंड ये सोच के निकाला जाता है कि हमारा पैसा अगर बैंक में रखते तो हमें कितनी रिटर्न मिल जाती, इस तरीके से सोचना है। तो देखो, जैसे मेरी 10 लाख की सेल हुई, मेरी 5 लाख की वेरिएबल कॉस्ट है, 3 लाख की फिक्स्ड कॉस्ट है, तो मेरा खर्चा कितना हुआ, 8 लाख रुपए। यानी मेरे पास 8 लाख रुपए थे, मैंने 8 लाख रुपए से कोई प्रोडक्ट बनाया और उसको बेचा। अगर कैश में बेचता तो 10 लाख हाथों हाथ मिल जाते, लेकिन अगर कैश में नहीं बेचूंगा तो वो 8 लाख रुपए मेरे फंस जाएंगे और मेरे को 10 लाख रुपए कुछ दिनों के बाद मिलेंगे। जैसे मान लीजिए उधार अगर 30 डेज का है तो 30 दिन के बाद मुझे पैसा मिलेगा। तो ये जो वेरिएबल कॉस्ट और फिक्स्ड कॉस्ट होती है, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट हम इसी पे निकालते हैं कि ये पैसा हमारे पास है, ये हमने ब्लॉक किया, अब इस पर 30 दिन के बाद पैसा मिलेगा, तो 30 दिन की अपॉर्चुनिटी कॉस्ट क्या फुलफिल हो रही है या नहीं हो रही। इसके अंदर बैड डेट, cash discount, cost of administration, ये सारी की सारी कॉस्ट है रिलेटेड टू क्रेडिट। तो क्रेडिट से रिलेटेड कोई भी खर्चा कॉस्ट ऑफ फंड निकालते हुए कंसीडर नहीं किया जाता। हम सिर्फ वेरिएबल और फिक्स्ड कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को ही कंसीडर करेंगे कि भाई हमारे जो सामान हमने बनाया उसमें जो पैसा लगा था उसकी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट निकालनी है। तो आपके पास bad debt, cash discount, credit admin cost, ये सब इग्नोर हो जाएंगी, सिर्फ वेरिएबल और फिक्स्ड कॉस्ट को हमें लेना है। कॉस्ट ऑफ फंड निकालने का तरीका बड़ा सिंपल, वेरिएबल और फिक्स्ड कॉस्ट लीजिए, जितना भी आपका एवरेज कलेक्शन पीरियड है लीजिए। अगर एवरेज कलेक्शन पीरियड डेज में है तो डिवाइड बाई 365, अगर वीक्स में है तो डिवाइड बाई 52, अगर मंथ में है तो डिवाइड बाई 12 कर देंगे एज the case में भी, और जो भी रेट होगा वो रेट लगा देंगे। इसके अलावा कई बार क्वेश्चन आपको दे देता है रिसीवेबल टर्नओवर रेशो, तो रिसीवेबल टर्नओवर रेशो या इसको बोलते हैं डेटर टर्नओवर रेशो, DTR। तो रिसीवेबल टर्नओवर रेशो या डेटर टर्नओवर रेशो बोल देता है वो। तो आपको ऐसी सिचुएशन में वेरिएबल और फिक्स्ड कॉस्ट लेनी है और 1 डिवाइडेड बाई DTR कर देना है। बेसिकली होता क्या है, जो DTR आपका निकलता है, DTR ratio का पार्ट है ये, DTR हम निकालते हैं 365 divided by average collection period से। मान मतलब आपका 365, 52, 12 कुछ भी रख सकते हैं ऊपर। अब हमारे को करना क्या होता है, हमारे पास DTR अगर दिया हुआ है तो बताइए आप ये मान सकते हैं कि 1 डिवाइडेड बाई DTR अगर मैं रखूं तो वो किसके बराबर हो जाएगा, 1 divide by 365 divide by ACP। ACP ऊपर चला जाएगा तो ये इक्वल टू हो जाएगा ACP divide by 365। इसी की जगह पे 12 या 52 भी हो सकता है। तो 1 divided by DTR ACP divide by 365 को रिप्रेजेंट करता है। तो हमें ACP divide by 365 लेना था, तो उसकी जगह आप 1 डिवाइडेड बाई DTR रखकर क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद में मल्टीप्लाई बाई रेट। तो जनरली तो आपको ये दो ही तरीके के क्वेश्चन मिलेंगे कि वेरिएबल और फिक्स्ड कॉस्ट दे दी, एवरेज कलेक्शन पीरियड दे दिया, अकॉर्डिंगली रेट निकाल दो। दूसरा आपको डेटा टर्नओवर या रिसीवेबल टर्नओवर दे दिया, 1 डिवाइड बाई डेटा टर्नओवर या रिसीवेबल टर्नओवर रखिए और उसके बाद में रेट निकाल दीजिए। फॉर्मूला 3 इसका रहता है कि जो डेटर्स हैं उनकी कॉस्ट क्वेश्चन बता दे, तो उसमें लिखा होगा कॉस्ट ऑफ डेटर्स। अगर कॉस्ट ऑफ डेटर दिया हुआ है उसमें सीधे सिर्फ रेट मल्टीप्लाई करना है, क्योंकि कॉस्ट ऑफ डेटर में जो डेटर शब्द है, डेटर शब्द का मतलब है ACP divide by 365 उस पर अप्लाई हो गया है। पर ऐसा कोई क्वेश्चन मैंने आज तक CA inter में नहीं देखा, लेकिन अगर कभी लिखा हो कॉस्ट ऑफ डेटर्स तो उस पर सीधे रेट को मल्टीप्लाई करो, उसमें ACP वगैरह की जरूरत नहीं है। आप मान के चलिए आपको फॉर्मूला 1 और फॉर्मूला 2 ही एग्जाम में देखने के लिए मिलेंगे। इसके अलावा एक पॉइंट हमारे पास क्या रहता है, कई क्वेश्चन में ना ऐसे लिखा होता है कि हमने क्रेडिट पीरियड दिया दूसरे को, क्रेडिट पीरियड हमने दिया 10 डेज, लेकिन जो हमारा एवरेज कलेक्शन पीरियड है वो 15 डेज है। ये कैसे हो सकता है? देखो हमने सामने वाले को 10 डेज का उधार दिया, लेकिन सामने वाला हमें 15 दिन में पैसे दे रहा है, वो उससे पहले दे ही नहीं रहा। अब मुझे बताइए हमारा पैसा कितने दिन के लिए फंसा, 10 दिन या 15 दिन? सामने वाले ने तो 15 दिन में पैसे दिए, तो हमारा पैसा 15 डेज के लिए ब्लॉक यहाँ पर हो गया। तो कभी भी अगर क्वेश्चन में एवरेज कलेक्शन पीरियड और क्रेडिट पीरियड दोनों दिया हो तो हमेशा एवरेज कलेक्शन पीरियड के बेसिस पर ही आप क्वेश्चन को सोल्व करेंगे कि पैसा एवरेज कलेक्शन पीरियड के बेसिस पर ही फंसा है। इसके बाद में आता है इवैल्यूएशन ऑफ क्रेडिट पॉलिसी का ही इंक्रीमेंटल अप्रोच। तो ये हमारे पास टोटल अप्रोच थी ऊपर, सिंपल। इंक्रीमेंटल अप्रोच बिना बात के सिरदर्दी है, बिना बात के क्वेश्चन को बड़ा करने वाली बात है और कुछ भी नहीं। तो हमारे पास जैसे statement of evaluation of credit policy है, तो इंक्रीमेंटल अप्रोच के अंदर क्या रहेगा कि पहले आप सेल में से वेरिएबल फिक्स्ड कॉस्ट माइनस करके प्रॉफिट बिफोर बैड डेट पर आ जाओ। प्रॉफिट बिफोर बैड डेट पर आने के बाद में निकालो कितना incremental profit before bad debt है, फिर उसमें से बैड डेट माइनस करते थे, कैश डिस्काउंट और कॉस्ट ऑफ क्रेडिट। तो ये माइनस मत करो, बल्कि incremental bad debt, incremental cash discount, incremental cost of credit administration minus करो। इसके बाद में हम माइनस करते थे कॉस्ट ऑफ फंड, तो कॉस्ट ऑफ फंड माइनस मत करो, incremental cost of fund minus करो। तो यहां पर ही सारी चीजें इंक्रीमेंट करके फिर लास्ट में टैक्स लगा दिया जाएगा और आपके पास इंक्रीमेंटल नेट बेनिफिट आ जाएगा। तो क्वेश्चन बिल्कुल सेम रहेगा, जैसे यहां पर हमारे पास आप यहां पर आ गए प्रॉफिट बिफोर बैड डेट पर, इसके बाद में इंक्रीमेंटल और निकालो, इंक्रीमेंटल ये कितना ज्यादा है और ये कितना ज्यादा है। फिर बैड डेट जैसे आ गए तो बैड डेट कितने ज्यादा बढ़े, आपका कॉस्ट ऑफ एडमिन कितना एक्स्ट्रा लगा, इसके बाद में कॉस्ट ऑफ फंड कितने एक्स्ट्रा लगे, फिर टैक्स अप्लाई करिए और आप आंसर पे पहुंच जाएंगे। तो ये लेंदी प्रोसेस रहता है। अगर आपसे आईसीआई बोलता है कि आपको इंक्रीमेंटल अप्रोच से ही करना है तो कोई दिक्कत नहीं है, फिर तो मजबूरी है, करना पड़ेगा। तो हम प्रॉफिट बिफोर बैड डेट के बाद में इंक्रीमेंटल निकालेंगे, निकलेगा किस तरह से वो मैं आपको बता देता हूँ एक बार। जैसे मान लीजिए हमारे पास ये आ गया 10 लाख, ये आ गया 12 और ये आ गया 15, तो 10 से 12 लाख हो गए, 2 लाख बढ़ गए। 10 से 15 लाख हो गए, 5 लाख बढ़ गए। कंपेयर हमेशा एग्जिस्टिंग से करना है। फिर हमारे बैड डेट है मान लीजिए 1 लाख, 2 लाख, 3 लाख, तो 1 लाख रुपए यहाँ पर बढ़े, 2 लाख रुपए यहाँ पर बढ़ गए। ओके जी। इसके बाद में कैश डिस्काउंट और क्रेडिट एडमिन भी इसी तरीके से बढ़ाते जाएंगे, तो एग्जिस्टिंग से कंपेयर करते जाएंगे, लास्ट में फाइनल डिसीजन आपका नेट बेनिफिट आ जाएगा। इसका शॉर्टकट तरीका भी होता है, पर आईसीआई उस पर नंबर काट लेगा आपके। अगर क्वेश्चन ने कहा इंक्रीमेंटल अप्रोच से करो तो आपको ऐसे ही दिखाना होगा, वरना इसका शॉर्टकट तरीका क्या है कि जैसे एग्जिस्टिंग ऑप्शन 1 ऑप्शन 2 आपने टोटल अप्रोच से बना दिया और ये आ गया 1 लाख रुपए, 2 लाख रुपए, 2.5 लाख रुपए। पूरा बनाने के बाद बस एक लाइन और खींच दो जिसमें हम लिख दें इंक्रीमेंटल बेनिफिट कितना हुआ।
तो 1 लाख से 2 लाख रुपए हुए हैं, 1 लाख बढ़ गया, और 1 लाख से 2.5 लाख रुपए हुए हैं, 1.5 लाख बढ़ गया। काम खत्म हो जाए, सेम परफॉर्मा है, सेम सब कुछ है, पर प्रेजेंटेशन तोड़ तोड़ कर इसमें आपको करनी पड़ेगी। आज तक आईसीएआई ने सिर्फ एक ही बार इंक्रीमेंटल अप्रोच से पूछा है, अदरवाइज क्वेश्चन साइलेंट रहता है। क्वेश्चन साइलेंट रहता है तो सजेस्टेड आंसर हमेशा दो आते हैं, हर बार दो आते हैं इसके आंसर। अभी जो आपका मई 23 का भी आंसर है सजेस्टेड, उसे आप देखेंगे उसमें दो आंसर दिए हुए हैं, एक इंक्रीमेंटल से एक टोटल से, तो टोटल अप्रोच प्रीफर्ड रहेगी। ओके जी, इसके बाद में कैश डिस्काउंट की बात आएगी। हाँ, एक कैश डिस्काउंट के लिए लाइन लिखी हुई आती है, वो ऐसे लिखा होता है जैसे 1/10 नेट 45, तो इसको मैंने ऐसे लिखा हुआ है XYY net Z। तो इसका क्या मतलब होता है, ये जो सबसे पहला 1 है ये रिप्रेजेंट करता है परसेंटेज ऑफ डिस्काउंट को। तो जैसे कि 1% डिस्काउंट मिलेगी, अब कंडीशनल डेज देता है, अगर 10 दिन में पेमेंट करोगे तो, if payment will be made within 10 days, तो 1% की डिस्काउंट मिलेगी अगर 10 दिन में पेमेंट कर दोगे तो। अगर डिस्काउंट नहीं चाहिए तो फिर 45 डेज में आराम से पेमेंट कर सकते हो। तो जैसे सामने वाले ने आपको सामान दिया कि 45 डेज का उधार है, फिर आपको बताया कि 1% कैश डिस्काउंट मिल जाएगी अगर 10 दिन में आप पैसे पेमेंट कर देते हैं तो। ये इस तरीके से पढ़ा जाता है 1/10 नेट 45। अब देखिए अगर लिखा है 2/30 नेट 90, तो इसका बताइए मतलब क्या होगा। इसका मतलब होगा 2% डिस्काउंट 30 डेज में पेमेंट करते हो तो, और कोई डिस्काउंट नहीं अगर 90 डेज में पेमेंट करते हो तो। तो वैसे 90 डेज का क्रेडिट है, लेकिन आपको 2% की डिस्काउंट मिल जाएगी अगर आप 30 डेज में पेमेंट करते हैं तो। ये निकल कर आया 2/30 नेट 90 का मतलब, ठीक है। अब इसकी जो कैश डिस्काउंट है इसकी एनुअल कॉस्ट कई बार क्वेश्चन आपसे मांगता है कि भाई इसकी एनुअल कॉस्ट कैसे निकलेगी वो बताओ। एनुअल कॉस्ट कैसे निकलती है, जैसे मान लीजिए यही है 2/30 नेट 90 वाला, तो इसमें देखिए कैसे सोचा जाता है कि यहां पर है डेज, 30th day पे अगर पेमेंट करोगे और अगर 90th day पे पेमेंट करोगे, 30 और 90 है ना, ठीक है, तो इन दोनों के बीच में 60 डेज का गैप है। अब मान लीजिए 100 रुपए का उधार है आपका, 100 रुपीज का उधार, 2% डिस्काउंट है, तो इसका मतलब आपको 98 देने पड़ेंगे 30th day पे। तो यहां पर आपको 98 की पेमेंट करनी पड़ेगी अगर आप 30 दिन में पैसे देते हो तो। अदरवाइज 2 रुपए फालतू देने पड़ेंगे, 100 रुपए देने पड़ेंगे अगर 90th day पे करते हो तो। 30th day पे पेमेंट करते हो तो 100 की जगह 98 करनी है, और अगर 90th day पे करते हो तो पूरे 100 रुपए देने पड़ेंगे। तो इसको इस तरीके से देखा गया कि यह है प्रिंसिपल, तो 98 रुपी का आपने प्रिंसिपल अमाउंट लिया है, ठीक है, और 2 रुपए का इंटरेस्ट लग जाएगा 60 डेज का, और आपको 100 रुपए अमाउंट टोटल पे करनी होगी। तो आज की डेट में आप मान लीजिए बैंक से आपने 98 रुपीज का लोन ले लिया, तो 2 रुपए का आपको इंटरेस्ट लग रहा है 60 दिन के लिए, और फिर आपको 60 दिन के बाद 100 रुपए की पेमेंट करनी पड़ेगी। इसे इस तरह से देखा जाता है। तो इसका डिस्काउंट का जो एनुअल रेट निकलता है वो ऐसे निकलता है, 2 रुपए की डिस्काउंट या मानो इंटरेस्ट 98 रुपीज के ऊपर लग रहा है। कितने दिन का? 60 दिन का इंटरेस्ट है ये। तो 365 डेज का रेट कितना होगा, और रेट निकालने के लिए मल्टीप्लाई बाई 100, फिर से 2% डिस्काउंट यानी 2% इंटरेस्ट हो गया, 2 रुपए का इंटरेस्ट। 98 देने पड़ते तो 98 पे 2 रुपए का इंटरेस्ट लग जाएगा 60 दिन के लिए, तो 365 डेज के लिए कितना होगा इंटू 100%, तो 2/98 divide by 60 multiply 365 into 100, 12.41% आपका पर एनम का रेट हो गया। तो कई बार पूछा जाता है कि कैश डिस्काउंट की एनुअल कॉस्ट कितनी बैठ रही है, तो 12.4% हो गया। इसका फॉर्मूला बड़ा सिंपल सा है, ऊपर कैश डिस्काउंट रख लीजिए जो इंटरेस्ट की तरह से होगा, डिनोमिनेटर में से 100 में से कैश डिस्काउंट माइनस कर दीजिए, 1% है तो 99 रुपये आ जाएगा, 2% है 98 आ जाएगा, 3% है 97 आ जाएगा। ओके, 1% है ऊपर 1 रुपया आएगा, 2% है ऊपर 2 रुपये, 3% है ऊपर 3 रुपये आ जाएंगे। तो अगर मैं देखूं ये ऐसे नजर आएगा, 1 रुपये की डिस्काउंट है तो डिनोमिनेटर में 99, 2 रुपये की डिस्काउंट है तो 98, 3 रुपये की डिस्काउंट है तो 97, इस तरह से आपके पास आएंगे। ऊपर नीचे टोटल 100 बनेगा आपका। यहां पर डेज लिख देंगे कितने डेज का आपको बेनिफिट है, तो 365 में कितना होगा मल्टीप्लाई बाई 100, जिससे आपके पास रेट निकल कर आ जाएगा। अभी यहीं तक के इसी से रिलेटेड क्वेश्चन करेंगे, उसके बाद में फिर एक कंसेप्ट आएगा फैक्टरिंग का, फिर फैक्टरिंग वाला कंसेप्ट अलग से देखेंगे सेपरेटली। अब हमारे पास अगर हम प्रैक्टिकल क्वेश्चन देखते हैं, BBQ 20 question बिल्कुल आराम से देखना है, आराम से समझना है, आपको जितना भी रिसीवेबल मैनेजमेंट था पूरा रिकॉल हो जाएगा कि हाँ हमने ऐसे ऐसे पढ़ा था। MN limited has a current turnover of 30 lakh per annum, 30 lakh की इनकी सेल है। Cost of sale is 80%, तो 30 लाख में 80% यानी 24 लाख इनकी कॉस्ट है। कॉस्ट ऑफ सेल का मतलब इसमें वेरिएबल और फिक्स्ड दोनों कॉस्ट होंगी। And bad debt 2% of the turnover, तो 30 लाख का 2% 60,000 के इनके बैड डेट हो गए। Cost of sale includes 70% variable cost and 30% fixed cost. इसमें 70% हिस्सा वेरिएबल कॉस्ट का है और 30% हिस्सा फिक्स्ड कॉस्ट का है। तो 24 लाख का 70% हो गया 16,80,000 आपका वेरिएबल कॉस्ट है और 7.2 लाख आपका फिक्स्ड कॉस्ट है। ठीक है जी।
While the company required rate of return is 15%। अब देखिए रिटर्न के आगे कुछ नहीं बोला, सिर्फ लिखा है required rate of return is 15%। तो इसका मतलब ये बिफोर टैक्स है, आफ्टर टैक्स के लिए उसे मेंशन करना पड़ता है कि हम आफ्टर टैक्स की बात कर रहे हैं। MN limited currently allows 15 days credit to its customers. तो अभी ये 15 डेज का क्रेडिट दे रहे हैं, एक मिनट, हाँ, but it is considering to increase to 45 days. तो अभी हमारा 15 डेज पैसा फंसता है, कल को 45 डेज पैसा पड़ेगा। To credit in order to increase turnover. It has been estimated that this change in policy will increase turnover by 20%। तो अभी आपका 30 लाख का टर्नओवर है, ये 30 लाख प्लस 20% 36 लाख का हो जाएगा। ओके, अब इसमें वेरिएबल और फिक्स्ड कॉस्ट कैसे निकालेंगे? देखिए 16.8 लाख की वेरिएबल कॉस्ट है 30 लाख पर, तो 36 लाख पर कितनी होगी? वेरिएबल कॉस्ट तो बढ़ जाएगी, 16.8 डिवाइड बाई 30 मल्टीप्लाई 36, 20.16 लाख हो जाएगी। और फिक्स्ड कॉस्ट 7.2 लाख ही रहेगी, वो चेंज नहीं होगी। इसके बाद में बैड डेट 1% हो जाएगा, तो 36 लाख का 1% 36,000 आपका बैड डेट हो जाएगा। It is not expected that policy change will result in increase in fixed cost. लिख दिया, नहीं भी लिखता तो भी हम ये मानते हैं कि फिक्स्ड कॉस्ट सेम है। And creditors and stock will be unchange. कह रहे हैं क्रेडिटर स्टॉक वगैरह सब कुछ अनचेंज रहेगा, तो सिर्फ वो डेटर्स के बारे में ही बात घुमाता है, उसके अलावा उसे किसी चीज से मतलब भी नहीं है। स्टॉक के बारे में, क्रेडिटर के बारे में, वर्किंग कैपिटल पूरा चैप्टर है, वहां पे अलग तरीके से क्वेश्चन दिखाया जाएगा। Should MN limited introduce the proposed policy assume 360 days in a year. तो बड़ा सिंपल इसमें रहता है, आपके पास सेल ले लीजिए 30 36, इसमें से वेरिएबल और फिक्स्ड कॉस्ट को माइनस करिए 1680 20 16 720 720, आपके पास आ गया profit before cost of credit. अब ये जो profit before cost of credit है, इसमें से bad debt, administration cost, cash discount कुछ है तो माइनस कर दीजिए। यहाँ पे सिर्फ बैड डेट है, माइनस कर दिए 60 और 1,08,000। 1,08,000 कैसे हो गया? अच्छा सॉरी, मैंने यहाँ पर गलत लिखा है, यहाँ पर लिखा है an increase in fixed cost and creditor they they while bad debt will be increase by 1%। Bad debt 1% बढ़ जाएंगे, तो पहले 2% थे, अब 3% हो जाएंगे, तो 36 लाख का 3% 1,08,000 हो जाएगा। ओके, अब हमारे पास 1,08,000 के बैड डेट आ गए, एक्सपेक्टेड प्रॉफिट आ गया। अब हम निकालेंगे अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। तो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट पहले मैं आपको अपने साथ निकाल के दिखा रहा हूं, जिससे आपको समझ में आ जाए कि हाँ सर ऐसे निकालना है। वेरिएबल और फिक्स्ड कॉस्ट को उठाओ, एवरेज कलेक्शन पीरियड कितना है 15 डेज, पूरे साल में 360 डेज लेने हैं।
रेट कितना है? रेट है 15%, तो ये पहले वाले का आ जाएगा। तो 1680 plus 720 multiply 15 divide by 360 multiply 15%, ये आ गया 15,000 रुपये। अब दूसरे वाले कैसे निकालेंगे बताओ? 20,16,000 plus 7,20,000, 27,36,000 हो गया। यहां पर उधार 45 डेज है और रेट 15%, 51,300 इसका आ गया। तो बस यही एक वर्किंग है जो आपको करनी पड़ती है। एक तो वेरिएबल कॉस्ट और फिक्स्ड कॉस्ट को आपको सेपरेट करना पड़ सकता है, कई बार खुद ही दे देगा, और दूसरा ये आपको अपॉर्चुनिटी कॉस्ट निकालनी आनी चाहिए। ये दो चीजें आती हैं तो इस क्वेश्चन में आपके पूरे नंबर बन जाते हैं। बहुत ही सिंपल है, आपको आसानी से नंबर दे देता है, तो बढ़िया एकदम सिंपल सोबर सा कंसेप्ट ये बन जाता है आपका। तो यहाँ पर आपके पास एक्सपेक्टेड प्रॉफिट है 15 और 53 51,300 माइनस हुआ, नेट बेनिफिट 525 और 7 लाख आ गया। 7 लाख नेट बेनिफिट ज़्यादा है तो आपको 45 डेज का क्रेडिट कर देना चाहिए, क्योंकि इसमें आपका फायदा बढ़ रहा है। इसके बाद में BBQ 21, a trader whose current sales are in the region of rupees 6 lakh per annum, 6 lakh per annum की आपकी अभी सेल है, and an average collection period of 30 days, 30 दिन का क्रेडिट पीरियड है। Wants to pursue a model liberal policy to improve sale. A study made by management consultant revealed the following information. Credit policy A, B, C, D, चार पॉलिसी दे दी, एग्जिस्टिंग 6 लाख की सेल और 30 दिन का उधार है। कह रहे हैं increase in collection period, collection period में कितना इंक्रीज होने वाला है, पहले 30 दिन था, कह रहे हैं 10 दिन, इसका मतलब नया कलेक्शन पीरियड 40 डेज होगा, 20 दिन यानी 50, 60, 75 डेज आपका कलेक्शन पीरियड हो गया। इसके बाद में कह रहे हैं इंक्रीज इन सेल्स, तो अभी सेल आपकी 6 लाख है, 30,000 बढ़ने वाली है तो 6.3 lakh, 6.48 lakh, 6.75 lakh and 6.9 lakh आपकी सेल हो जाएगी। प्रेजेंट डिफॉल्ट आपके पास में एक्सपेक्टेड जो है 1.5, 2%, 3% और 4% है, ठीक है। Sale price per unit is 3 rupees, तो देखिए यहां पर अगर मैं 6 लाख को डिवाइड करूं 3 रुपए से तो 2 लाख यूनिट, इसका मतलब आप अभी बेच रहे हैं। 630 को अगर मैं डिवाइड करता हूं 3 से तो यहां पर 2.1 लाख यूनिट आ जाएंगी। 6,48,000 का 216, 6,75,000 का 2.25 lakh units and 6,90,000 का 2.3 लाख यूनिट, अगर यूनिट की जरूरत हो तो। ओके, इसके बाद में कह रहे हैं average cost per unit is 2.25। तो एवरेज कॉस्ट पर यूनिट क्या होता है, पहले मेरे को आपको ये बताना पड़ेगा। बच्चा सोचता है एवरेज कॉस्ट पर यूनिट का मतलब है variable cost per unit plus fixed cost per unit divided by 2। ऐसा बच्चा सोचता है, ये गलत है, ये एवरेज कॉस्ट पर यूनिट नहीं होती। होता क्या है, जैसे यहाँ पर 2,25,000 और इसमें 2 रुपये वेरिएबल है, ठीक है। तो जैसे मान लो 6 लाख यूनिट पर आपकी variable cost at the rate of ₹2 per unit है, तो 12 लाख रुपए हो गई वेरिएबल कॉस्ट। और जो आपकी फिक्स्ड कॉस्ट है वो फिक्स्ड कॉस्ट है आपकी 1,50,000, ठीक है। तो 6 लाख यूनिट 6 लाख यूनिट लेना मैंने 2 लाख यूनिट पे बताना मेरे को, 2 लाख यूनिट पे बता, 2 लाख यूनिट पर आपकी वेरिएबल कॉस्ट 4 लाख रुपए है और फिक्स्ड कॉस्ट है आपकी 50,000 रुपए, ठीक है। अब देखिए आपने 2 लाख यूनिट बनाई है मान लीजिए, आपकी वेरिएबल कॉस्ट 2 रुपए पर यूनिट है, तो ये हो गई 4 लाख। आपकी फिक्स्ड कॉस्ट 50,000 रुपये महीना है, ठीक है। तो क्वेश्चन आपको कह देगा कि आपकी कॉस्ट हो गई 4,50,000 रुपये, ये आपकी टोटल कॉस्ट आ गई। अब अगर आपसे कहा जाए कि एवरेज कॉस्ट पर यूनिट कितनी पड़ी, तो एक यूनिट की कॉस्ट कितनी पड़ी, 4,50,000, 2 लाख यूनिट्स की कॉस्ट है, तो एक यूनिट की कॉस्ट पड़ गई 2.25 पर यूनिट। इसे कहते हैं एवरेज कॉस्ट पर यूनिट। तो एवरेज कॉस्ट पर यूनिट में वेरिएबल और फिक्स दोनों हैं, ये वेरिएबल और फिक्स डिवाइड बाई 2 नहीं है, ठीक है। तो एवरेज कॉस्ट पर यूनिट, इसमें वेरिएबल और फिक्स दोनों होते हैं। अब हमारे पास एवरेज कॉस्ट पर यूनिट 2.25 है, वेरिएबल कॉस्ट 2 रुपए है, तो ठीक है, वेरिएबल कॉस्ट तो 2 रुपए पर यूनिट हो गई, कोई दिक्कत नहीं है। इसका मतलब इसके अंदर 0.25 फिक्स्ड कॉस्ट है, लेकिन फिक्स्ड कॉस्ट कभी पर यूनिट नहीं होती। तो हम इसमें क्या करेंगे, ये कहानी कब बता रहे हैं, जब हमारी 6 लाख की सेल है और 2 लाख यूनिट हम बेच रहे हैं, तो 2 लाख यूनिट पर फिक्स्ड कॉस्ट 0.25 है, यानी फिक्स्ड कॉस्ट आपकी 50,000 रुपए है। तो जो लेवल दिया होता है एग्जिस्टिंग, उसी पर आपको फिक्स और वेरिएबल कैलकुलेट करनी होती है। तो 50,000 रुपए हमारी फिक्स्ड कॉस्ट निकल कर आ गई 2 लाख यूनिट्स पर। अब ये चेंज नहीं होगी, अब ये आपकी यूनिट 2,10,000 हो जाए, 216 हो जाए, 225, 230 हो जाए, आपकी फिक्स्ड कॉस्ट 50,000 ही रहेगी। ओके, आगे कह रहे हैं current bad debt loss 1% है, required return on additional investment 20% है, 360 डेज लेकर क्वेश्चन करना है। इसमें एक लाइन ये लिखी होती है required return on additional investment, तो इसको आपको इग्नोर मारना है। ये कहना चाहते हैं कि कोई अगर नया इन्वेस्टमेंट होगा तो हमें 20% रिटर्न चाहिए, तो हम ये मानेंगे एग्जिस्टिंग पे भी 20, तो इसको पूरा इग्नोर करेंगे, आप ये मानेंगे रिटर्न 20% चाहिए, बात खत्म, ठीक है। अब हमारे पास number of unit 2, 210, 216, 225, 230 हो गया। सेल प्राइस हमारा 3 रुपए पर यूनिट है, तो 6 लाख की सेल तो अभी है, 630, 648, 675, 690 हो गई। वेरिएबल कॉस्ट 2 रुपए पर यूनिट है, तो 2 रुपए पर यूनिट के हिसाब से आ गई। फिक्स्ड कॉस्ट हर जगह 50,000 ही रहेगी और हमेशा किस लेवल से निकलेगी, एग्जिस्टिंग लेवल से। एग्जिस्टिंग लेवल था 2 लाख यूनिट, तो 2 लाख यूनिट पर एवरेज कॉस्ट 2.25 थी, जिसमें 2 रुपए वेरिएबल थे, 25 पैसे फिक्स थे, तो 2 लाख यूनिट पर 25 पैसे 50,000 रुपए को रिप्रेजेंट करेंगे, वही fix cost as it is बनी रहेगी। अब अगर आपसे पूछा जाए कि अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कैसे निकलेगी, तो ये हुआ 4,50,000, 30 दिन के लिए पैसे फंसे, क्वेश्चन को 360 लेके करना है, 20% रिटर्न। ओके जी, 4,70,000, 40 दिन के लिए पैसे फंसे, 20% रिटर्न, 4,82,000, 5 लाख, और ये हो गया आपका 5,10,000। कितने कितने दिन पैसे फंसे हैं? 30, 40, 50, 60, 75। रिटर्न निकालिए, आपके पास आ जाएगा। बैड डेट लॉस इन्होंने बताया हुआ है कि अभी 1% है, तो 6 लाख का 1% 6,000, यहां पर 1.5% हो जाएगा, तो 6,30,000 का 1.5%। ये हमारे पास बैड डेट आ जाएंगे। एक्सपेक्टेड प्रॉफिट, रिक्वायर्ड रिटर्न का हर जगह मैंने वर्किंग नोट बनाए क्योंकि यही इसमें मेन चीज आपके पास रहेगी। तो 650, 670, 470, 482, 5, 510, इनके 30 दिन, 40 दिन, 50, 60, 75 और रिटर्न आपके पास ये रेट निकल आएंगे। इसे माइनस करिए, आपके पास नेट बेनिफिट आ जाएगा। अब नेट बेनिफिट अगर हम देखें तो सबसे ज्यादा आ रहा है 140, 106। तो पॉलिसी ए जो थी वो बेस्ट है, हमें पॉलिसी ए को अडॉप्ट करना चाहिए। इसके बाद में हमारे पास है BBQ 22, बड़ा फेमस क्वेश्चन है, बहुत ही आसान है और फेमस बहुत है। स्टडी मॉड्यूल के अंदर इस क्वेश्चन के दो हिस्से हैं। आज तक एग्जाम में 5-6 बार पूछा गया है। जो रिसीवेबल्स मैनेजमेंट है उसके कुछ ही क्वेश्चन है और यही गोल गोल घूमते रहते हैं, बार बार यही आते रहते हैं। तो ये जितने भी क्वेश्चन हम कर रहे हैं हर एक क्वेश्चन 3 से 4 बार आ चुका है एग्जाम में, यही रोल रोल घूमते रहेंगे। तो BBQ 22 study mat का क्वेश्चन है, ये 4-5 बार एग्जाम में आ चुका है, लेकिन इसका सिर्फ एक हिस्सा आज तक एग्जाम में आया, इसका दूसरा हिस्सा नहीं पूछा। तो यहां पर हम दोनों हिस्से करेंगे, क्या पता हमारी ही अटेम्प्ट में दूसरा हिस्सा पूछना हो। As a part of the strategy to increase sales and profit, the sales manager of a company propose to sales goods to a group of new customers. ये नए कस्टमर्स की बात करेगा, यानी इसमें हमें अलग अलग पॉलिसी नहीं इवेल्युएट करनी, किसी एक ग्रुप को, सिंगल ग्रुप को इवेल्युएट करना है। तो यहां पर कॉलम भी आपका सिंगल बनता है, ठीक है जी। अब with 10% risk of non payment, 10% bad debt होगा इसमें। This group would require 1.5 month, तो 1.5 महीना उनको हम समय देने वाले हैं उधार का। And is likely to increase sale by 1 lakh, इसका मतलब ये 1 लाख रुपए का सामान खरीदेंगे, 1 लाख रुपए की सेल आ गई। Production and selling expenses 80% of sale, तो हमारी कॉस्ट ऑफ सेल 80,000 आ गई। 20,000 बचे, उसमें से हमारा बैड डेट माइनस हो जाएगा 10% वाला, ये हमारा 1 लाख का 10% 10,000 माइनस हो गया, एक्सपेक्टेड प्रॉफिट हमारा 10,000 आ गया, ठीक है। कह रहे हैं इनकम टैक्स 50% है, company minimum required rate of return after tax 25% है। तो पहले हम माइनस करेंगे इनकम टैक्स, तो 10 लाख में से 50% टैक्स गया, बचे 5,000। अब हम निकालेंगे कितना पैसा फंसा हमारा, 80,000। कितने टाइम के लिए फंसा, 1.5 मंथ, और रिटर्न कितनी चाहिए, 25%। ये हमारे पास आ गया 80,000 multiply 1.5 divide by 12 multiply 25%, 2500। ये 2500 हमारी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट आ गई। तब भी हमारा नेट बेनिफिट आफ्टर टैक्स बना हुआ है 2500। तो हमने रिक्वायर्ड रिटर्न कहाँ माइनस की? After tax. Okay, अगर यहाँ पर आफ्टर टैक्स शब्द नहीं होता तो हम इसको पहले माइनस करते, टैक्स बाद में माइनस होता। ठीक है, तो पहला पॉइंट है should the sales manager proposal be accepted? Yes, क्योंकि हमें फायदा हो रहा है। ओके, इसके बाद में इसकी दूसरी रिक्वायरमेंट है also find the degree of risk of non payment, यानी परसेंटेज ऑफ बैड डेट जानना चाहते हैं। तो अभी तो आपने 10% दी थी, बोले नहीं उसे छोड़ो, अब आप निकालो। तो परसेंटेज ऑफ बैड डेट यहाँ पे अननोन है। That the company should be willing to assume if the required rate of return after tax were 30%, 40%, 60%। तो अगर हमें रिक्वायर्ड रिटर्न 30, 40 या 60 चाहिए, तीन केस दे दिए, तो हमारे बैड डेट कितने परसेंट होंगे, क्वेश्चन आपसे जानना चाहता है। तो सबसे पहले समझने वाली बात कि आखिर नेट बेनिफिट होता क्या है। देखिए, आपने इस क्वेश्चन में 10,000 रुपये कमाए, 5,000 का टैक्स दिया, 5,000 रुपये आफ्टर टैक्स आप कमा रहे हो। ओके, अब यहां पर है रिक्वायर्ड रिटर्न आफ्टर टैक्स, आपको चाहिए 2500, यानी कि इस बिजनेस से मैं 5,000 रुपये कमा रहा हूं, इस बिजनेस से मैं 5,000 रुपये कमा रहा हूं। यही पैसा अगर मैं बैंक में रखता तो वहां से 2,500 रुपये मिलते मेरे को। तो मैं कितना एक्स्ट्रा कमा रहा हूं? 2500। मैं आपको बता दूं, अगर यहां पर कभी आपका आंसर जीरो भी होगा, ये मान लो 2500 हो जाए, आपका आंसर जीरो भी होगा तो भी प्रपोजल एक्सेप्ट हो जाता है। किस लिए? अगर यही पैसा बैंक में रखता तो 2500 रुपये मिलते, बिजनेस से कितने मिल रहे हैं? 2500। एक्स्ट्रा क्या मिल रहा है? कुछ भी नहीं। तब भी इंसान बिजनेस ही करेगा। बिजनेस तो इंसान लॉस में भी करता है कुछ साल शुरू के, लेकिन अगर बैंक के बराबर रिटर्न मिल रही है तो बंदा बिजनेस करेगा, इन फ्यूचर उसको एक्सपेंड कर लेगा वो। तो हम जीरो नेट बेनिफिट तक भी एक्सेप्ट करके चलते हैं। तो आप मुझे बताइए, इसका मतलब हमारी लोएस्ट एक्सेप्टेंस कब आएगी? जब हमारा नेट बेनिफिट जीरो हो। ठीक है, तो इन्होंने कहा रिक्वायर्ड रिटर्न 30, 40, 60% अगर हो तो बैड डेट कितना होगा। तो अगर मैं देखूं कि रिक्वायर्ड रिटर्न को 30% रखता हूं तो इसका मतलब मुझे 3,000 रुपये चाहिए। अच्छा, 40% रखता हूं तो 4,000 रुपये आ जाएगा आंसर, 60% पे 6,000 रुपये आंसर मेरा आ जाएगा। तो यानी कि अगर मेरी एक्सपेक्टेड रिटर्न 30% है तो 3,000 रुपये मेरे को चाहिए, 40% पे 4,000 और वैसे 6,000 रुपये मुझे चाहिए। ठीक है, अब हम क्या करेंगे जरा देखिए, रिक्वायर्ड रिटर्न कैसे आएगी? सेल्स में से कॉस्ट ऑफ सेल माइनस करो, सेल 1 लाख है, कॉस्ट ऑफ सेल 80,000 है इसकी। यहां पर बैड डेट हमारे को अननोन रहेंगे, इसको आप एक्स मान सकते हो। इसमें से टैक्स माइनस करोगे, टैक्स 50% है, तो आपके पास रिक्वायर्ड रिटर्न आ जाएगी कि इतनी हमने पैसा कमाया होगा। तो हमारा पैसा कितना आना चाहिए? अगर 30% आप कमा रहे हो तो आपका पैसा 3,000 रुपये आना चाहिए। 80,000 का 1.5% डिवाइडेड 12, एक मैं आपको सोल्व करके दिखा देता हूँ। ठीक है, तो रिक्वायर्ड रिटर्न 30% वाले पर sales minus cost minus bad debt और आफ्टर टैक्स लेना है मुझे इसे। अब रिक्वायर्ड रिटर्न 30% का मतलब है 80,000 फंसे हुए हैं और आपके पास 1.5 मंथ के लिए 30% रिटर्न इस पे चाहिए, तो मुझे 3,000 रुपये चाहिए। ठीक है जी, 3,000 आ गया। इक्वल्स टू सेल 1 लाख रुपए है, कॉस्ट 80,000 है, minus bad debt, bad debt हमारे अननोन है यहाँ पर, 1 माइनस टैक्स। ओके, तो ये हो गया 20,000 रुपये, 3,000 equals to 20,000 minus bad debt, और यहाँ पर हो गया 1 माइनस 0.5 0.5। अब या तो आप 0.5 को सामने ले जाकर डिवाइड कर दो या फिर 0.5 को मल्टीप्लाई कर दो, इसमें एक ही बात आएगी। तो 0.5 को मैं सामने लाकर डिवाइड कर देता हूँ, ये हो गया 6,000, ये आ गया 20,000 माइनस बैड डेट। अब 20,000 सामने आकर माइनस हो जाएगा, तो माइनस के 14,000 equals to minus bad debt, minus से माइनस कैंसिल, तो मेरे बैड डेट 14,000 रुपये तक हो तो मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, अगर रिटर्न 30% चाहिए तो। अब इस सिचुएशन में इन्होंने कहा है परसेंटेज ऑफ बैड डेट बताना है आपको। परसेंटेज ऑफ बैड डेट कितना हो गया, सेल 1 लाख रुपए आपकी, तो 14,000 डिवाइड बाई 1 लाख, 14% बैड डेट मैं एक्सेप्ट कर सकता हूं। तो यही सेम इक्वेशन रहेगी, सब कुछ यही रहेगा, बस रिक्वायर्ड रिटर्न बदलती जाएगी। जैसे पहले में 30 है 3,000, दूसरे में 40 थी तो 4,000 हो जाएगा, और तीसरे में 60 थी 6,000 हो जाएगा, और इक्वेशन इसी तरीके से सोल्व करके हमारे पास बैड डेट का आंसर आ जाएगा। तो केस 1 में 14%, 2 में 12 और 3 में 8% आ जाएगी। ओके, एक है हमारे पास BBQ 23, ये इस बार के RTP में भी आया है, स्टडी मैट में भी है, पहले भी RTP में 2-3 बार आ चुका है, MTP में भी आ चुका है। एग्जाम में अभी तक ये क्वेश्चन कभी भी नहीं आया। हाँ जी, Slow payers are regular customers of goods dealers, Calcutta के हैं। ओके, तो स्लो पेयर्स का एक रेगुलर कस्टमर है good dealer. Slow payers are regular customer of good dealer, good dealer एक सप्लायर है और ये हमारे कस्टमर है, ठीक है, कैलकाटा के। And have approach the seller of extension of a credit policy for enabling them to purchase goods from good dealer limited. तो ये कह रहे हैं कि हमारे को थोड़ी लिबरल पॉलिसी दो, हमें उधार थोड़ा बढ़ाओ। On an analysis of past performance and on the basis of information supplied, the following pattern of payment schedule in regard to slow payer. तो स्लो पेयर ने आज तक कैसे पेमेंट की है वो बताया जा रहा है। At the end of 30 days 15% of bill. तो जितने भी इनके ऊपर बिल होता है, जैसे 1 लाख रुपए का इन्होंने सामान खरीदा है, उसमें से 15% पेमेंट ये 30 दिन में क्लियर कर देते हैं, 34% 60 डेज में, 30% 90 डेज में, 20% 100 डेज में, और 1% नॉन रिकवरी यानी बैड डेट हो जाता है। तो एक तो हमारे पास बैड डेट का रेट आ गया, ये बैड डेट का रेट है। ओके, अब ऐसी सिचुएशन में हम इसका एवरेज कलेक्शन पीरियड निकालेंगे। एवरेज कलेक्शन पीरियड आएगा 30 दिन में 15% पेमेंट आ जाती है, 60 डेज में 34% पेमेंट आ जाती है, 90 डेज में 30% पेमेंट आ जाती है और 100 डेज में 20% पेमेंट आ जाती है। तो ऑन एन एवरेज कितने दिन में पेमेंट आ जाती है? 30 multiply 15%, 4.5, 60 multiply 34%, 90 multiply 0.3 and 100 multiply 0.2, 71.9 days. ये इनका एवरेज कलेक्शन पीरियड आ गया। तो पहले तो एवरेज कलेक्शन पीरियड निकाल लो आप, इसके बाद में अब कहानी पढ़ते हैं। 1% बैड डेट है, ध्यान रखना, ये मिस हो सकता है, बैड डेट बच्चा भूल सकता है इसमें, क्योंकि सीधे कहानी में कहीं नहीं लिखा ना कि बैड डेट है। Slow payer wants to enter into a firm commitment of purchase of goods of 15 lakh in 2023। 15 lakh रुपए का सामान हम खरीदेंगे ही खरीदेंगे, इस बात की गारंटी ले ली, तो सेल कितनी हो गई? 15 लाख रुपए, ठीक है। इसके बाद में कह रहे हैं delivery to be made in equal quantity on the first day of each quarter in the calendar year. इस लाइन का कोई काम नहीं है। The price per unit of commodity is 150, 150 रुपए की एक यूनिट है, 15 लाख का आप सामान खरीदोगे, इसका मतलब आप 10,000 यूनिट्स खरीदोगे, ठीक है जी। अगर यूनिट्स की जरूरत हो तो यूनिट यहां पर लिख दी है, जरूरत पड़ती है नहीं पड़ती है वो देखेंगे। कह रहे हैं 150 का कमोडिटी का प्राइस है, out of which a profit of 5 rupees per unit is expected to be made. 5 रुपए का एक्सपेक्टेड प्रॉफिट होने के चांस हैं, इसका मतलब 145 रुपीज की आपकी कॉस्ट लग जाएगी। यहां कॉस्ट आ गई 145 पर यूनिट से 14,50,000। आगे कह रहे हैं it is anticipated by the good dealer limited that taking up of this contract would mean an extra recurring expenditure of 5,000 per annum. तो ये जो लिखा हुआ है recurring expenditure of 5,000 per annum, ये एडमिनिस्ट्रेशन का खर्चा नजर आ रहा है देखने में। तो एडमिन का खर्चा तो हम लोग ऐड करते नहीं थे। ये जो क्वेश्चन है ये कम से कम 7-8 बार आ चुका है, इस बार के आरटीपी में भी है। मैं आपको बता दूं एग्जाम में जब भी आएगा तो भी ऐसे ही आएगा। इन्होंने ये जो रिकरिंग एक्सपेंडिचर इसके साथ है, इस क्वेश्चन के साथ है, उसको माना है कि ये हमारे वेरिएबल और फिक्स्ड कॉस्ट का ही हिस्सा है, और यहां पर एक्स्ट्रा रिकरिंग एक्सपेंडिचर को माइनस कर लिया। वैसे जो हम अपॉर्चुनिटी कॉस्ट निकालते वो हम 14,50,000 पे निकालते, लेकिन इस क्वेश्चन में ये जो एक्स्ट्रा रिकरिंग है इसे भी हम जोड़कर निकालेंगे। तो हम 14,55,000 पर कितने दिन है हमारे पास, 71.9 ऑन एन एवरेज, पूरे साल में 365 डेज लेने हैं, ओके। रिटर्न हमें 24% चाहिए, ओके।
4,55,000 multiply 71.9 divide by 365 multiply 24%, 68,788। ये हमारी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट निकल कर आ गई। तो वैसे बच्चा 14,50,000 पे निकालता, आपको ध्यान रखना है कि अगर कभी भी एक्स्ट्रा रिकरिंग एक्सपेंडिचर लिखा हो तो उसे भी आपको अपॉर्चुनिटी कॉस्ट निकालते हुए कंसीडर करना है। इसके अलावा 1% बैड डेट हो गया, फिर यहाँ पर बैड डेट माइनस कर दिया हमने, हमारे पास आया expected profit 30,000, opportunity cost हमारी 68 है, तो हम लॉस में चल रहे हैं, तो हम इसको उधार नहीं देंगे। हमारी रिकमेंडेशन है कि स्लो पेयर को आपको उधार नहीं देना चाहिए। ओके, एक क्वेश्चन है 24। इस क्वेश्चन के अंदर इन्होंने क्या फोकस किया है, इन्होंने ना वेरिएबल कॉस्ट और फिक्स्ड कॉस्ट को हटा दिया क्वेश्चन में से। और आप मुझे ये बताइए, अगर वेरिएबल कॉस्ट और फिक्स्ड कॉस्ट नहीं है तो हम स्टेटमेंट ऑफ इवैल्यूएशन तो बना नहीं सकते। वैसे हम क्या करते थे, sales minus variable cost minus fixed cost, profit before cost of credit आ जाता था। फिर हम उसमें से माइनस करते थे हमारे जो भी क्रेडिट एडमिनिस्ट्रेशन के खर्चे थे, बैड डेट थे, कैश डिस्काउंट थी, फिर हमारे पास बेनिफिट आता था, फिर अपॉर्चुनिटी कॉस्ट और आपके पास नेट बेनिफिट आ जाता था। इन्होंने इस क्वेश्चन के अंदर वेरिएबल कॉस्ट और फिक्स्ड कॉस्ट को गायब कर दिया और आपको एडमिनिस्ट्रेशन, बैड डेट, ये सब चीजें बता दी। तो हमारे पास दो तरीके होते हैं क्वेश्चन को सोल्व करने के, या तो प्रॉफिट निकाल लो, प्रॉफिट किस में ज्यादा है, या फिर ये चेक कर लो कॉस्ट किस में कम है। तो इस क्वेश्चन के अंदर कॉस्ट किस में कम है ये चलेगा। वैसे हमारे पास क्या चलता है कि प्रॉफिट किस में ज्यादा है, तो यहां पर चलेगा कॉस्ट किस में कम है, क्योंकि वेरिएबल और फिक्स्ड कॉस्ट आपको गिवन नहीं है। A company has sales of 25 lakh, average collection period 50 days, bad debt 5%, collection expense 25,000, cost of one fund 15%. Company has two alternative collection program. Program number 1 में एवरेज कलेक्शन पीरियड 40 दिन हो जाएगा, जबकि अभी 50 दिन है। दूसरा एक और प्रोग्राम है जिसमें सीधे 30 दिन हो जाएगा, तो यानी कलेक्शन पीरियड कम होता जा रहा है, तो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कम होगी आपकी। दूसरा, यहाँ बैड डेट 5% है, यहाँ 4 और यहाँ 3% हो रहा है, लेकिन जो कलेक्शन का खर्चा 25,000 है, यहाँ 50 और यहाँ पर 80,000 हो रहा है। तो अब हमें क्या करना है, हमें तीन खर्चे जोड़ने हैं, एक बैड डेट, एक कलेक्शन एक्सपेंस और एक अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। ये तीन खर्चे जोड़ लो, जिसमें खर्चा कम है उसे सेलेक्ट कर लो। अब अपॉर्चुनिटी कॉस्ट हम कैसे निकालेंगे, वो तो वेरिएबल और फिक्स्ड कॉस्ट पे निकलती थी सर। इस क्वेश्चन के अंदर हमारे पास कोई ऑप्शन ही नहीं है, वेरिएबल और फिक्स्ड कॉस्ट दी नहीं है, तो हम जो सेल दी हुई है उसी पे निकाल देंगे। तो 25 लाख की सेल, 50 दिन के लिए पैसा फंसता है, 15% रिटर्न है। ओके, 51370। और इसी को हम 50 दिन को 40 दिन और 30 दिन कर देंगे तो बाकी दोनों का भी निकल आएगा। तो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट 25 25 25, 50 दिन, 40 दिन, 30 दिन, और ये हमारे पास निकल कर आ जाएंगे। ठीक है, अब जरा देखिए यहाँ पर हमने सेल पहले ऊपर लिख दी, कोई जरूरत नहीं इसको लिखने की। Cost of investment working note से निकाली है, बैड डेट हमारे पास आ गए, सेल का पहले 5% 25 लाख का 125, 4% और 3% 1 लाख और 75, कलेक्शन एक्सपेंस दिए हुए हैं 25, 50 और 80। अब हम देख लेंगे खर्चा किसमें सबसे ज़्यादा कमा रहा है। सबसे कम खर्चा हमारा 185, 822 आ रहा है, तो प्रोग्राम नंबर 2 हमारा सेलेक्ट हो जाएगा। तो पॉलिसी 2 हम सेलेक्ट कर लेंगे। प्रोग्राम 2 हमें जो दिया था एग्जिस्टिंग प्रोग्राम 1, प्रोग्राम 2, तो प्रोग्राम 2 जो थर्ड कॉलम है वो हमारा फाइनल हो जाएगा क्योंकि इसकी कॉस्ट लोएस्ट है। इसके बाद में हमारे पास आता है जो मैंने आपको बताया था रिसीवेबल टर्नओवर रेशो वाला क्वेश्चन, ये एग्जाम में 4 बार आ चुका है। रिसीवेबल टर्नओवर में आपको सिर्फ एक बात ध्यान रखनी है कि जैसे अपॉर्चुनिटी कॉस्ट निकालेंगे तो वेरिएबल कॉस्ट फिक्स्ड कॉस्ट को average collection period divide by days ना करके 1 divide by debtor turnover ratio करेंगे और फिर रेट लगा देंगे। Okay, RST Limited is considering relaxing its present credit policy and is in the process of evaluating two proposed policies. Currently, the firm has annual credit sale of 225 lakh. Account receivable turnover ratio, तो ये debtor turnover ratio है 5 times. Current level of loss due to bad debt 7,50,000. Firm required to give a return of 20% on investment in new account receivable. New account receivable irrelevant है। Company's variable cost 60% of selling price. On the basis of the following information, which is better option? तो सबसे पहली चीज ये कि एक तो इसमें डेटर टर्नओवर रेशो वाली बात है, तो हम 1 डिवाइड बाई DTR करके निकालेंगे। दूसरी बात ये कि इस क्वेश्चन के अंदर सिर्फ वेरिएबल कॉस्ट दी हुई है, तो कई सारे क्वेश्चन आपको ऐसे मिलेंगे जिसमें सिर्फ वेरिएबल कॉस्ट होगी, फिक्स्ड नहीं होगी। तो अगर फिक्स्ड कॉस्ट नहीं दी हुई है कोई दिक्कत नहीं है, वेरिएबल कॉस्ट तो हम क्या करेंगे, सेल में से वेरिएबल कॉस्ट माइनस करेंगे, वो आ जाएगा profit before cost of credit. फिर उसमें से हम बैड डेट, एडमिनिस्ट्रेशन जो भी खर्चे देगा माइनस कर देंगे। इसमें वैसे ज़्यादा कुछ है नहीं, फेमस क्वेश्चन है, इसमें सिर्फ बैड डेट ही दिया होता है। तो annual credit sale present option 1 option 2 यहाँ फिर से दे दी, जबकि प्रेजेंट वाली ऊपर भी दी हुई है 225 lakh. Account turnover ratio, debtor turnover ratio 5 4 3 time, bad debt का लॉस 750, 2250 और 4750। अब बड़ा सिंपल है, देखिए यहाँ पर सामने रखे हुए हैं, सेल ले ली पहले तीनों की, अमाउंट लैक्स में लिए हमने, फिर वेरिएबल कॉस्ट 60% माइनस कर दी, प्रॉफिट बिफोर बैड डेट आ गया, आप इसको कंट्रीब्यूशन भी बोल सकते हैं। फिर बैड डेट इसमें दिए हुए हैं लैक्स में, माइनस कर दिए, एक्सपेक्टेड प्रॉफिट आ गया। अब सिंपली रिक्वायर्ड रिटर्न कैसे माइनस करनी है, 1,35,000 sorry 135 lakh, 1 divide by DTR इसका 5 है, और आपके पास रिटर्न कितनी चाहिए इनको, 20% रिटर्न चाहिए। तो average collection period divide by कुछ करने की जगह 1 डिवाइड बाई DTR कर देंगे, तो 135 डिवाइड बाई 5 मल्टीप्लाई बाई 20%, ये आ गया 5.4। तो इसका आ गया। इसका क्या करेंगे, 165 divide by 4 multiply by 20% और इसे 210 divide by 3 multiply by 20%, ये आंसर आ जाएंगे। नेट बेनिफिट आ गया। नेट बेनिफिट सबसे ज्यादा ऑप्शन 1 में है, तो ऑप्शन 1 यानी पॉलिसी 1 को सेलेक्ट किया जाएगा। ओके, इसके बाद में हमारे पास ये क्वेश्चन है जो कैश डिस्काउंट की कॉस्ट को बताता है। बड़ा फेमस क्वेश्चन है, बच्चे इसमें थोड़े से कंफ्यूज भी रहते हैं। The Dolke company purchase raw material, ये मैं आपको बता दूं ये डेटर का नहीं बल्कि क्रेडिटर का क्वेश्चन है। यहां पर हम परचेजर बनेंगे, तो यहां पर हम खरीदने वाले हैं, बेचने वाले नहीं है, ये बात ध्यान में रखना। तो यहां पर हम परचेज करने वाले हैं। यहां पर हमारे सामने क्रेडिटर है, हमें उसे देखना है कि कब पैसा दें कब ना दें। तो एक तरीके से क्रेडिट मैनेजमेंट का क्वेश्चन है, क्रेडिटर्स मैनेजमेंट का, लेकिन इसको रिसीवेबल मैनेजमेंट में रखा हुआ है स्टडी मैट में, तो किसी में भी रखे कोई फर्क नहीं पड़ता। क्वेश्चन क्रेडिटर मैनेजमेंट का यूआई है। The Dolke company purchase raw material, Dolke company हम है, हम परचेज करते हैं raw material on term of 2/10 net 30। ठीक है जी, यहां लिख लेता हूं मैं 2/10 net 30। Okay. A review of the company record by the owner Mr. Gautam revealed that payment are usually made after 15 days of purchase. जो पेमेंट हो रही है वो पेमेंट हो रही है परचेज के 15 डेज बाद। तो देखिए बेवकूफी है, कैसे? देखो आप 15 डेज पे पेमेंट कर रहे हो। अगर मैं 2/10 नेट 30 को आपको दिखाऊं, 10th day 30 day, अगर आप यहां पर पेमेंट करोगे 98 की पेमेंट होगी, और 30th day पे करोगे तो 100 रुपए की होगी। 2 रुपए का इंटरेस्ट आपके ऊपर लग गया, कितने दिन के लिए? 20 डेज के लिए। ये सिचुएशन है। 10th day पे पेमेंट करोगे 98 कर दो, वरना 2 रुपए फालतू आपको 30वें दिन देने पड़ेंगे, यानी 20 दिन में आपको 2 रुपए फालतू देने पड़ रहे हैं। ठीक है, अब हमारे जो भाई साहब हैं 15th day पे पेमेंट कर रहे हैं। अब मुझे बताइए 15th day पे पेमेंट कर कितनी रहे होंगे? 10वें दिन के बाद अगर आप एक भी दिन लेट पेमेंट करोगे, कैश डिस्काउंट तभी तक है जब आप 10वें दिन पेमेंट करो। अगर आपने 11वें दिन भी पेमेंट की तो आपको डिस्काउंट का फायदा नहीं मिलेगा। अब ये भाई साहब पेमेंट कर रहे हैं 15th day पर, जबकि 30th day पे कर सकते हैं। 30th day पे पेमेंट कितनी करेंगे? 100 रुपये। 15th day पे पेमेंट कितनी कर रहे होंगे? 100 रुपये ही कर रहे होंगे। इसका मतलब डिस्काउंट ले ही नहीं रहे। जबकि ये अगर सिर्फ 5 दिन पहले पेमेंट करते तो इन्हें 98 करनी पड़ती। तो बेसिकली जहां 20 दिन के लिए 2 रुपए का फायदा हो सकता है, वहीं ये 2 रुपए का नुकसान करवा रहे हैं सिर्फ 5 दिन लेट पेमेंट करके। 10 की जगह 15वें दिन पे दे रहे हैं तो 5 दिन लेट करके ही 2 रुपए का नुकसान करवा रहे हैं। तो भैया 15th day पे आप पेमेंट कर क्यों रहे हो, आप 30वें दिन करो ना। कह रहे when asked why the firm did not take advantage of discount, तो मिस्टर गौतम ओनर है, उन्होंने रिव्यू किया था, उन्होंने कहा कि भाई साहब आप डिस्काउंट क्यों नहीं ले रहे। The accountant mister Rohit replied that it cost only 2% for these fund. कह रहे हैं कि हम डिस्काउंट इसलिए नहीं ले रहे कि हम डिस्काउंट लेंगे तो हमें सिर्फ 2% का ही फायदा होगा। Whereas bank loan would cost company 12%, जबकि बैंक लोन 12% पर हमें मिलता है। तो भाई यहाँ वो कह रहे हैं कि 2% का फायदा है डिस्काउंट पर, जबकि बैंक लोन 12% आपसे मांगता है। तो इसमें कंफ्यूजन क्या हो रहा है इनको, बेसिकली ये बात नहीं समझ रहे कि जो बैंक लोन है वो बैंक लोन आपको 12% जो भी रेट है वो पर एनम का रेट होता है, और यहाँ पर जो आपको डिस्काउंट मिलती है वो डिस्काउंट मिलती है 2% कुछ ही दिन के लिए। तो अगर मैं इनकी बात करूं कि इनको कितनी कॉस्ट पड़ रही है, तो देखिए इनको 5 दिन के 2 रुपये फालतू पड़ रहे हैं। 2 रुपए की कॉस्ट 98 पे पड़ रही है सिर्फ 5 दिन लेट करने की वजह से। 10 की जगह 15वें दिन पे पेमेंट कर रहे हैं, तो इनका जो रेट आ रहा है इफेक्टिवली अगर एनुअल बनाया जाए 149% पर एनम का रेट हो रहा है। तो अगर ये 5 दिन के जो 2 रुपए बियर कर रहे हैं ये 149% बियर कर रहे हैं, जबकि बैंक का 12% है, तो ये बहुत महंगा बियर कर रहे हैं। और अगर ये जेन्युइनली 20 दिन बाद भी पेमेंट करें, अगर 20 दिन बाद पेमेंट करें तो कितना बैठेगा वो देखते हैं। तो 2 रुपए की डिस्काउंट 98 पर 20 दिन के लिए, तो 365 डेज पर कितनी, तो 37.24% पर एनम पड़ेगी। अब देखिए यहां पर हम क्या है, हम बेसिकली परचेज करने वाले हैं, सामने वाला हमारा क्रेडिटर है, जो सामने वाली पार्टी क्रेडिटर है। अब हमारे सामने सप्लायर नहीं है, हमारे सामने डेटर्स नहीं है, हमारे सामने क्रेडिटर है। तो हमें सोचना है कि डिस्काउंट लें या ना लें। तो अगर हम 20 दिन के हिसाब से भी लें तो डिस्काउंट 37.24 पड़ रही है, तो भी फायदा है। और जो 5 दिन है वहां तो 149% का हम लॉस बियर कर रहे हैं। तो हमें 5 दिन पहले पेमेंट कर देनी चाहिए, हमें 15th की जगह 10th day पे पेमेंट कर देनी चाहिए, क्योंकि इसका एनुअल नुकसान हमें 149% का बैठ रहा है। तो यहाँ पर मिस्टर रोहित कह रहे हैं कि भाई बैंक 12% पे दे रहा है, वो ये नहीं समझ पा रहे कि ये पर एनम है। तो सबसे पहला है analyse what mistake is Rohit making. तो देखिए Rohit argument of comparing 2% discount with 12% bank rate is not rational. Rational यानी लॉजिकल नहीं है। A 2% discount can be earned by making payment 5 days in advance, that is within 10 days, rather 15 days as payment are made presently. तो सिर्फ 5 दिन पहले दें तो 2% डिस्काउंट मिल जाएगी। Where at 12% bank loan rate is for 1 year, ये 1 ईयर का रेट है। अब इसके बाद में यहां पर बताया गया है कि मान लेते हैं कि हमने 100 रुपए का सामान परचेज किया है और हम 10वें दिन पे पेमेंट कर देते हैं तो 2 रुपए का फायदा मिल जाएगा। तो हमारे पास हमें सिर्फ 98 रुपये ही पे करने पड़ेंगे। तो 2 रुपये का हमारे को डिस्काउंट 98 पे करने पड़े सिर्फ 5 दिन पहले पेमेंट करके, तो 149% पर एनम इफेक्टिव बैठ रहा है, जबकि बैंक 12% था। तो ये ज़्यादा बेटर है, हमें डिस्काउंट लेनी चाहिए। दूसरा क्वेश्चन है इसके अंदर, if firm could not borrow from the bank, अगर हम बैंक से लोन नहीं ले सकते और हमें क्रेडिट फैसिलिटी पे ही रहना पड़ेगा, यानी हमारी मजबूरी हो गई। वैसे तो देखो यहां पर क्या दिख रहा है, 5 दिन की बात करें तो डिस्काउंट में फायदा है, 149% की रिटर्न है एक तरीके से, क्योंकि हमें तो डिस्काउंट मिलेगी यहां पर। और यहां पर देखें अगर 20 दिन में तो भी हमें फायदा है, क्योंकि 37.24% की हमें रिटर्न मिल रही है, जबकि बैंक में सिर्फ 12% रिटर्न मिलती है। तो यहां पर देखें तो हमें दोनों केस में डिस्काउंट ले लेनी चाहिए। ओके, अब ये कह रहे हैं लेकिन मान लो the firm could not borrow from the bank, हम बैंक से उधार नहीं ले सकते, बैंक ने हमें उधार देने को मना कर दिया कि तुम्हें उधार नहीं मिलेगा। And was forced to resort to the use of trade credit fund, और हम ट्रेड क्रेडिट को इस्तेमाल करने के लिए मजबूर हो गए। ट्रेड क्रेडिट को इस्तेमाल करना यानी क्रेडिटर को लेट से लेट पैसे देना। तो ऐसी सिचुएशन में हम 30 दिन में पैसे देंगे क्योंकि हमारे पास फंड्स ही नहीं है। तो अगर आपके पास फंड्स नहीं है, आपका फंड का कहीं से अरेंजमेंट नहीं हो रहा, what suggestion might be made to Rohit, तो रोहित को क्या सजेशन देंगे, to reduce annual interest cost. तो अभी एनुअल इंटरेस्ट कॉस्ट हम पे पड़ रही है 149%, क्योंकि हम डिस्काउंट नहीं ले रहे तो हमें कॉस्ट पड़ रही है। तो हम रोहित भाई को सजेशन देंगे कि भाई 15वें दिन नहीं 30वें दिन पैसे देना। तो हम 30वें दिन पैसे देंगे 30th day पर। तो 10 से 30 तक 20 दिन में 2 रुपए का नुकसान होगा, तो 2 रुपए का नुकसान 98 पे 20 दिन में, तो पूरे साल पे 37.24% हमें वो पड़ेगा। ओके, इसके बाद में हमारे पास है फैक्टरिंग के क्वेश्चन। फैक्टरिंग कंसेप्ट बहुत ही सिंपल सा कंसेप्ट है और इसका क्वेश्चन भी बिल्कुल सेट डिजाइन आता है। देखेगा आखिर फैक्टरिंग है क्या। फैक्टरिंग बेसिकली एक सर्विस प्रोवाइडर होते हैं, ये जनरली बैंक होते हैं। तो जो मार्केट में फैक्टर हैं वो भी ऐसे हैं, SBI factor limited, ICICI factor limited. तो बैंकों ने ही अपनी फैक्टरिंग सर्विस चालू की हुई है।
ये सर्विस करती क्या है, सप्लायर अपना सामान डेटर को बेच दिया, सप्लायर ने बेच दिया, तो जैसे 20 लाख 30 लाख जो भी है सेल कर दी। अब उसके बाद में सप्लायर को जाना पड़ता है कलेक्शन करने के लिए। अब एक दुकानदार है, वो दुकान पे बैठा हुआ है, उधार सामान बेच रहा है। अब उसके पास इतना स्टाफ नहीं है, इतना मैनेजमेंट नहीं है कि वो जाके डेटर से पैसे लेके आए। तो यहाँ पर एक फैक्टर अपॉइंट कर लिया जाता है, उससे कहा जाता है तुम जाओ और मेरे बिहाफ पर तुम पैसे ले आओ। तो वो जाएगा फैक्टर और पैसे लेकर आ जाएगा। इसे कहते हैं कलेक्शन सर्विस, कि हमने कलेक्शन की आपको सर्विस दी। इसके लिए क्या करता है फैक्टर, कुछ परसेंट कमीशन ले लेता है, तो 1 या 2% कलेक्शन का। तो जैसे 20 लाख की सेल है तो 20 लाख का 2% ले लिया, तो 40,000 इसने अपने चार्ज ले लिए, सर्विस चार्ज। तो कलेक्शन करेगा डेटर से सप्लायर के बिहाफ पर, चार्जेज के नाम पे कमीशन चार्ज कर देगा, ठीक है। इसके बाद में क्या होता है, एक दूसरी सर्विस और चालू की गई उसके बाद कि हम तुम्हारे लिए तो डेटर से पैसा लेकर आ ही रहे हैं। अब मान लो डेटर पैसा देगा 30 दिन के बाद, तो कहा गया है कि डेटर 30 दिन के बाद पैसा देगा, एक काम करो तुम्हें पैसे की जरूरत है तो हमसे अभी ले लो। बेसिकली फैक्टर तो एक बैंक है, तो फैक्टर के पास सिक्योरिटी में क्या हो गया, फैक्टर के पास सिक्योरिटी में हो गए डेटर्स के बिल, क्योंकि कल को डेटर से पैसा मिल जाएगा, उसे रिकवरी हो जाएगी। तो फैक्टर क्या कहता है कि मेरे पास सिक्योरिटी में तुम्हारे डेटर्स के बिल हैं। जैसे आप बैंक से जाकर बीआर को डिस्काउंट करवा सकते हो, बिल्स रिसीवेबल को बैंक में जाओ डिस्काउंट करवा लो, उनसे पैसे ले लो, बैंक बाद में जाकर जिसने भी साइन किया था, एक्सेप्ट किया था, उससे पैसे ले आएगा। तो ऐसे ही फैक्टर को पता है कि कल को कस्टमर से पैसे ले लूंगा मैं 30 दिन बाद, तो ये सप्लायर को ऑफर देता है कि क्या तुम्हें कुछ लोन चाहिए। उस लोन का नाम ये कहता है कि लोन नाम नहीं दे रहे, इसको हम नाम दे रहे हैं एडवांस, तो इसे कहते हैं एडवांस सर्विस। ये क्या करेगा फैक्टर, 30 दिन बाद पैसा मिलना है तो आज ही पैसा दे देगा, और उसके ऊपर क्या चार्ज करेगा, ऑब्वियसली इंटरेस्ट चार्ज करेगा। तो हमारे पास दो सर्विस रहेंगी, एक कलेक्शन और एक सर्विस के अंदर हमारे पास दो तरीके के क्वेश्चन आते हैं। टाइप 1 कि सिर्फ कलेक्शन सर्विस होगी, टाइप 2 जिसमें कलेक्शन और एडवांस दोनों सर्विस मर्ज हो जाएं। तो ये दो तरीके के क्वेश्चन बनते हैं। अगर आपके पास कलेक्शन सर्विस है तो सिंपली आपको ये देखना है कि फैक्टर के होने से फायदा क्या है, सेविंग कितनी है और कॉस्ट कितनी है, और फाइनल डिसीजन आपको ले लेना है। तो कलेक्शन सर्विस में आपको क्या क्या फायदे होंगे, तो एक तो आपको अब एडमिनिस्ट्रेशन पे खर्चा नहीं करना, अब आपको कुछ नहीं करना, अब वो सब फैक्टर करेगा। जनरली बैड डेट जो CA Inter में लिया गया है, सीए इंटरमीडिएट में ली गई है नॉन रिकॉर्ड्स फैक्टरिंग। तो नॉन रिकॉर्ड्स फैक्टरिंग का मतलब होता है कि जो बैड डेट है वो फैक्टर बियर करेगा। तो एक तो आपका एडमिनिस्ट्रेशन का खर्चा बचेगा, एक आपके बैड डेट होने बंद हो जाएंगे। इसके अलावा फैक्टर कई बार क्या करता है, जैसे 100 डेज में पैसे मिलते थे तो फैक्टर ना रोज तकादा करता रहता है, हाँ भाई आपको पेमेंट करनी है आपका बिल ड्यू है, हाँ भाई आपको पेमेंट करनी है आपका बिल ड्यू है। तो हो सकता है आपको पैसे 80 दिन में ही मिल जाए।
तो अगर 100 की जगह 80 दिन में मिल गए तो 20 दिन का जो आपकी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट थी फंड की वो सेव हो जाएगी। तो हमारे पास तीन फायदे हो सकते हैं, इन तीन के अलावा और कोई फायदा नहीं होगा। एक एडमिनिस्ट्रेशन का पैसा बचेगा, एक बैड डेट का, और एक सेविंग हो सकती है डेटर्स में, फंड्स में जो आपका इन्वेस्टमेंट है उसमें, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट में। अब खर्चा क्या क्या लगेगा? इसका खर्चा सिंपल है, एनुअल चार्ज जो बेसिकली कमीशन है, तो ये कमीशन लेगा, उसके अलावा और कोई खर्चा इसका नहीं होता। एनी अदर चार्ज अगर क्वेश्चन बता दे, ऐसा कोई चार्ज है नहीं, तो कमीशन कमीशन लगेगा। तो ये है कलेक्शन सर्विस, सिर्फ आप कलेक्शन करते हैं तो। लेकिन अगर आप एडवांस फैक्टरिंग में है तो आप कलेक्शन भी करेंगे और एडवांस भी देंगे। तो इसके स्टेप सेट हैं। इसमें सबसे पहले आपको निकालनी है कि आखिर एडवांस मिलेगा कितना। तो सबसे पहले निकाले जाते हैं एवरेज रिसीवेबल्स। एवरेज रिसीवेबल कैसे रहेगा, जैसे पूरे साल की आपकी सेल है 360 करोड़, ठीक है, और 3 महीने का हमारा उधार चलता है, तो 3 महीने पूरे साल की सेल 360 करोड़ है, तो 3 मंथ्स की कितनी हो गई, 90 करोड़। तो 90 करोड़ के बिल ये फैक्टर को दे देगा। आराम से समझिए, आपकी 3 महीने का आप उधार देते हो डेटर को, पूरे साल में 360 CR की सेल है, तो इसका मतलब हर क्वार्टर की सेल आपकी 90 करोड़ हो गई। तो आपने 90 करोड़ की सेल करी और वो बिल उठाकर फैक्टर को दे दिए। अब अगले 3 महीने तक क्या होगा, फैक्टर उन बिल्स को कलेक्ट करता रहेगा, इतने आपकी 90 करोड़ की सेल फिर हो जाएगी। तो पुराने बिल कलेक्ट होकर आएंगे, इतने में आप फिर नए बिल दे देंगे। तो ऐसे साल में 4 बार 90 करोड़ 90 करोड़ 90 करोड़ 90 करोड़ के बिल आप फैक्टर को दे देंगे। लेकिन एक बार में कितने देंगे, 90 करोड़। तो जितने दिन का उधार होता है, जितना एवरेज कलेक्शन पीरियड है, जितनी आपकी एक बार की सेल रहेगी एक साइकिल की, वो सेल यहां पर लिख ली जाएगी। फिर इसके बाद में फैक्टर क्या करेगा, हर बैंक जब किसी को भी उधार देता है तो बैंक की एक जनरल नेचर होती है कुछ मार्जिन रोक के चलना। यानी अगर आपने बैंक में 100 रुपए का सोना जमा किया है तो 100 रुपए के बदले में 100 रुपए का लोन नहीं देगा, 70 या 80 रुपए का देगा, 10-20% रोक के चलेगा। इसे कहते हैं रिजर्व या मार्जिन। तो फैक्टर भी अपना कुछ पैसा रोक के चलेगा। जैसे फैक्टर रिजर्व में मान लो 10%, तो फैक्टर 9 करोड़ रुपए रोक लेगा कि मैं 9 करोड़ रुपए तुम्हें नहीं दूंगा। ये बैंक की जनरल नेचर होती है। ये कब मिलेंगे पैसे, मर नहीं गए ये पैसे, जब कलेक्शन हो जाएगा तब ये आपके पैसे आपको मिल जाएंगे। इसके बाद में फैक्टर अपना कमीशन पहले ही काट लेगा। मान लो 2% कमीशन है, तो 90 करोड़ का 2%, 1.8 करोड़ आपके पहले ही कमीशन के काट लेगा। अब आपके पास कितने आ गए, 90 करोड़ माइनस 9 करोड़ माइनस 1.8 करोड़, तो आपके पास 79.2 करोड़ हो गए जो फैक्टर को आपको एडवांस देना चाहिए। तो सीए इंटरमीडिएट में कहते हैं कि इंटरेस्ट भी अभी माइनस कर लो, तो इंटरेस्ट भी पहले ही माइनस कर लेगा। तो जैसे मान लो 15% इंटरेस्ट है, तो 79.2 करोड़ 15% इंटरेस्ट है, 3 महीने की साइकिल है, तो एक साइकिल का एक बार में लगेगा 79.2 मल्टीप्लाई बाई 3 बाई 12 मल्टीप्लाई 15%, तो 2.97 का इंटरेस्ट भी पहले ही रोक लिया। अब आपको मिल जाएगा 79.2 माइनस 2.97, 76.23 करोड़ का आपको एडवांस दे देगा ये। अब 3 महीने बाद क्या होगा, जैसे पहली साइकिल हमें 3 महीने के लिए, 3 महीने के बाद पैसा मिल जाएगा, तो ये जो रिजर्व रोका था इसने वो रिजर्व आपको रिलीज कर देगा, अब कुछ लेना देना नहीं रहेगा। अब फिर से 90 करोड़ के आप इसको इनवाइस दे दोगे, फिर से पूरी साइकिल चलेगी, फिर से आपको 76.23 करोड़ दे देगा। तो ये साल में आपको 4 बार ये पैसा देगा अगर 3 महीने की साइकिल है। अगर मान लो 1 महीने की साइकिल है तो साल में 12 बार बिल आपको पैसा देगा। आप इसको बिल दोगे वो आपको पैसा देता रहेगा काट कर, जैसे ही पैसा कलेक्ट होगा जो रिजर्व रोका था वो रिलीज कर देगा। <clears throat> Okay, तो सबसे पहले हम निकालेंगे एडवांस। एडवांस कैसे निकलेगा? एवरेज रिसीवेबल्स लो, उसमें से फैक्टर का रिजर्व माइनस करो, उसमें से कमीशन माइनस करो, उसके बाद में जो भी अमाउंट आई है उस पर इंटरेस्ट लगाकर इंटरेस्ट माइनस करके आपके पास एडवांस आ जाएगा। ठीक है जी, ये हमारी एडवांस जो होता है ये एक सिंगल साइकिल का होता है। अब हम इसकी निकालेंगे पूरे साल का कितना खर्चा है, effective cost of factoring annual. तो हम इसमें कॉस्ट निकालेंगे तो पूरे साल का कमीशन पूरी सेल पर कितना लगेगा। तो जैसे यहां पर एक साइकिल पे है तो 4 साइकिल पे कितना, पूरे साल का इंटरेस्ट, तो यहां 3 महीने का था, ऐसे 3 महीने 3 महीने 3 महीने 3 महीने पूरे साल का इंटरेस्ट लग जाएगा। ठीक है जी, ये आ जाएगी कॉस्ट। फिर सेविंग निकालेगा, सेविंग होगी एडमिनिस्ट्रेशन का खर्चा बच गया, बैड डेट का खर्चा बच गया, ये दोनों खर्चे आपके बच जाएंगे। ठीक है जी, ए माइनस बी करेंगे तो आपकी इफेक्टिव कॉस्ट आ जाएगी। कई बार इफेक्टिव सेविंग भी आ सकती है, अगर सेविंग आ गई तो क्वेश्चन वहीं पे खत्म, सेविंग आते के साथ एक्सेप्ट the proposal. अगर कॉस्ट आ गई तो जैसे मान लो आपकी जो भी कॉस्ट आई है, आपकी कॉस्ट आ गई मान लो 15 करोड़, ठीक है, ये 1 माइनस 2, तो इफेक्टिव कॉस्ट आपकी आ गई 15 करोड़। तो हम देखेंगे कि 15 करोड़ रुपए हमारी कॉस्ट आई है और हमें एडवांस कितना मिला था, 76.23 करोड़। कई बार बच्चों का क्वेश्चन ये आता है कि सर हम 76.23 से क्यों डिवाइड कर रहे हैं, वो तो 3 महीने का एडवांस है। वो 3 महीने का एडवांस नहीं है, वो एक साइकिल का एडवांस है। जैसे ही 3 महीने बाद साइकिल पूरी होगी फिर दोबारा से वो एडवांस मिल जाएगा, फिर साइकिल पूरी होगी फिर एडवांस मिल जाएगा। तो ये एडवांस पूरे साल बना रहेगा। तो एक तरीके से लोन के जैसा है, नाम एडवांस है लेकिन बेसिकली लोन है। ये लिखा एडवांस है लेकिन है लोन, 3 महीने के लिए लोन, फिर 3 महीने बाद फिर से लोन, फिर 3 महीने बाद फिर से लोन। तो ये आपके पास पुराना लोन क्लियर होता रहेगा, नया लोन आपको मिलता रहेगा। तो 15 करोड़ को निकालेंगे 76.23 से, तो परसेंटेज आ गई 19.68%। ये आपके पास परसेंटेज निकल आई, इस परसेंटेज को यहाँ पे निकालेंगे, इसे कहते हैं इफेक्टिव कॉस्ट की परसेंटेज निकालो। तो 19.68% आ रही है हमारे पास परसेंटेज फैक्टर की। अब आप पता करेंगे कि भैया मुझे ये बताओ बैंक कितने परसेंट पे हमें लोन दे रहा है।
अगर बैंक आपको दे रहा है 18% पर तो बैंक से लो, फैक्टर को मना कर दो। अगर बैंक दे रहा है 20% पर तो फैक्टर से लो, बैंक को मना कर दो। इस तरीके से रहेगा। तो हम इसमें एडवांस वाले में हमें क्या करना होगा, जनरली एडवांस वाला आपको मिलना चाहिए। वैसे आजकल कलेक्शन सर्विस वाला भी पूछ रहा है, पता नहीं क्यों, जबकि वो बहुत सिंपल है। आपको सिंपली एवरेज रिसीवेबल लेने हैं, उसमें से कमीशन रिजर्व माइनस करना है, फिर जो अमाउंट आएगी उस पर इंटरेस्ट लगाना है, फिर आपको पूरे साल का कमीशन और इंटरेस्ट लेना है, उसमें से पूरे साल की क्रेडिट एडमिन की सेलिंग और बैड डेट की सेविंग माइनस करनी है, तब भी कॉस्ट आएगी। जो भी कॉस्ट आएगी उसे एडवांस से कंपेयर करके रेट निकालना है, उस रेट को बैंक से कंपेयर करना है। अगर बैंक से कम है तो फैक्टर को हाँ, अगर बैंक से ज्यादा है फैक्टर का रेट तो फैक्टर को हम मना कर देंगे। एजम्पशन हमारे पास क्या रहेंगी, एजम्पशन रहेंगी कि बैड डेट हमें नहीं बियर करने, वो बच जाएंगे, क्रेडिट एडमिन हमें बियर नहीं करना, और कमीशन और इंटरेस्ट पहले ही माइनस कर लिया जाएगा। ये CA Inter के अंदर क्वेश्चन इसी पैटर्न पे चलेगा। पहले आपके पास इंटर और फाइनल दोनों जगह पे रहता था, तो फाइनल में अलग अलग एजम्पशन रहती थी, लेकिन इंटर में बिल्कुल क्लियर है, यही एजम्पशन आपकी रहेंगी। BBQ 27, ये कलेक्शन सर्विस का क्वेश्चन रखा है हमने, जिसमें हम सिर्फ कलेक्शन करवाएंगे फैक्टर से। ओके, देखिएगा, a company is considering using a factor, the following information is relevant. First, the current average collection period for the company is 80 days. 1/2% यानी 0.5%, आधा परसेंट ऑफ बैड डेट, ठीक है जी। The factor has agreed to pay over money due after 60 days. Factor कह रहा है ये पैसा मैं 60 दिन में लाके दे दूंगा, ठीक है। तो एक तो आपको इसमें 20 दिन का फायदा होने वाला है, जो पैसा 80 दिन फंसता था वो सिर्फ 60 दिन फंसेगा। दूसरा, ये जो बैड डेट है 0.5%, अब ये आपको बियर नहीं करने पड़ेंगे। And it will suffer loss of any bad debt, अगर नहीं भी लिखा होता तो भी यही मानते हैं। Second, annual charges for factoring is 2% of turnover payable annually in arrears. Admin cost saving 1 lakh per annum. आपकी एडमिन कॉस्ट 1 लाख सेव होगी और फैक्टर को 2% कमीशन चाहिए, ठीक है। हमारे पास जो एनुअल सेल है ऑल ऑन क्रेडिट 1 करोड़ है, तो फैक्टर जो कमीशन लेगा वो 1 करोड़ का 2% लेगा, तो 2 लाख तो कमीशन ले जाएगा। आपका जो बैड डेट बचेगा वो 1 करोड़ का 0.5, 50,000 का आपका बैड डेट बचेगा। तो ये हमारा खर्चा है 2 लाख रुपए। हमारी सेविंग 50,000 की बैड डेट बचेगा, 1 लाख रुपए की हमारी जो क्रेडिट एडमिन लगता था वो बच जाएगा। एक हमें और फायदा होने वाला है, जो पैसा 80 डेज फंसता था वो अब 60 डेज फंसेगा, तो 20 दिन का आपको ये फायदा होने वाला है। कह रहे हैं annual sales all on credit are 1 crore, variable cost 80% of sale price, company's cost of borrowing 15%, 365 days का आपको क्वेश्चन लेना है। तो सबसे पहले हमारी जो वेरिएबल कॉस्ट है वो 80% है, तो हम जो अपनी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट निकालते हैं वो कॉस्ट ऑफ सेल पे निकालते हैं। तो 1 करोड़ की सेल है, वेरिएबल कॉस्ट 80% है, तो 80 लाख की वेरिएबल कॉस्ट हो गई। अगर फिक्स्ड कॉस्ट देता कि 5 लाख की फिक्स्ड कॉस्ट है वो भी जोड़ लेता मैं इसमें। तो वेरिएबल कॉस्ट और फिक्स्ड कॉस्ट को हम लेते हैं, तो यहाँ वेरिएबल कॉस्ट है।
80 लाख की वेरिएबल कॉस्ट यानी हमारे पैसा फंस रहा है। बताइए कितने दिन का फायदा होने वाला है आपको? 80 दिन वाला पैसा 60 दिन में मिलेगा, तो 20 दिन का आपको फायदा होने वाला है। तो 20 दिन हमारा पैसा अब नहीं फंसेगा, 15% की रिटर्न हम उस पर कमा सकते हैं। 80 लाख 15% 20/365, तो 65,753 की हमारी सेविंग और हो जाएगी। अब हमारी सेविंग देखिए क्या क्या है। बैड डेट बच गया, 1 लाख रुपए बच गए, 65,000 ये बच गए, खर्चा सिर्फ 2 लाख रुपए का कमीशन। बिल्कुल फिक्स क्वेश्चन है, 5 नंबर में आता है ये। तो एडमिन का 1 लाख रुपए बच गया, बैड डेट का 50,000 फंस गया, बच गया, वेरिएबल कॉस्ट का 20 डेज हमारे बच गए, तो वो हमारी कॉस्ट ऑफ फंड सेव हो गया। 2,15,000 बचे और खर्चे में सिर्फ क्या हुआ, 2% कमीशन गया, तो हमें फायदा हो गया। फायदा है तो हमें ये काम करना चाहिए, नुकसान है तो ये काम नहीं करना चाहिए। इसके बाद में है 28, ये एडवांस फैक्टरिंग का क्वेश्चन है, इसमें एडवांस भी दिया जाएगा, पिछले क्वेश्चन में कोई एडवांस नहीं था। अब फर्म है total sale of 200 lakh out of which 80% is on credit, तो 160 लाख की सेल क्रेडिट पे, हमें क्रेडिट सेल से ही मतलब होता है, जो कैश में आ रहा है उसके लिए थोड़ी फैक्टर को रखेंगे, कैश वाला तो जिस दिन बिका उसी दिन पैसा हमें दे गया। It is offering credit term 2/40 net 120, out of the total 50% of customer avail of discount and balance pay in 120 days. तो हमारे 2/40 नेट 120 है, तो हमारे जो 50% कस्टमर हैं वो 40 दिन में पैसा दे रहे हैं, बचे हुए जो 50% कस्टमर हैं वो 120 दिन में पैसा दे रहे हैं। तो ऑन एन एवरेज हमारे पास जो कलेक्शन आ रहा है वो आ गया 80 डेज में। तो पहले हमें एवरेज कलेक्शन पीरियड निकालना पड़ेगा, तो कलेक्शन पीरियड का हमेशा एवरेज यूज किया जाता है। तो हमारे पास 50% कस्टमर डिस्काउंट ले रहे हैं, यानी 40 दिन में पैसा देने, बाकी के कस्टमर 120 दिन में दे रहे हैं, तो 50-50 हो गया। Okay, past experience indicate that bad debt loss 1% of credit sale, firm spend 2,40,000 per annum on admin. तो एडमिनिस्ट्रेशन पे जो खर्चा है वो होना बंद हो जाएगा, जो बैड डेट लग रहा है वो भी होना बंद हो जाएगा। These are avoidable as factor is prepare to buy firm's receivable. कह रहे हैं ये सब अवॉइड हो जाएगा क्योंकि हम फैक्टर को अपॉइंट कर रहे हैं। नहीं भी लिखेगा तो भी ये मानेंगे कि जो एडमिन का खर्चा है, बैड डेट है, वो हमारे सेव होंगे। कह रहे हैं he will charge 2% commission, ठीक है, 2% कमीशन ले लेगा। अब क्वेश्चन यहीं पे खत्म हो जाए तो एक कलेक्शन फैक्टरिंग का क्वेश्चन हो गया। तो हम देखेंगे हमारे 240 बचे, हमारा बैड डेट बचा और 2% हमें कमीशन देना पड़ा, तो फायदा हो रहा है नुकसान। लेकिन अब आगे कुछ कहानी बताएगा जिससे पता चलेगा ये एडवांस फैक्टरिंग है। कह रहे हैं he will charge 2% commission, he will pay advance against receivable to the firm at 18% interest withholding 10% reserve.
First, what is the effective cost of factoring 360 days लेकर क्वेश्चन करना है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, क्रेडिट सेल है 160 लाख, 80 डेज का आपका एवरेज कलेक्शन पीरियड है, तो आप देखेंगे कि आप उसे कितने रिसीवेबल्स देंगे। तो 160 लाख 80 डेज निकाला, 35,55,000 के डेटर्स के बिल हम उसे दे देंगे, जिसमें से वो 10% कमीशन माइनस करेगा, सॉरी रिजर्व, और 2% कमीशन माइनस करेगा। तो 35 लाख का 10% रिजर्व में चला गया, 2% कमीशन में चला गया। अब ये इतने रुपए आ गए, इस रुपए पे लगा दिया जाएगा इंटरेस्ट। तो 31,28,889 पर 18%, 80 बाई 360 डेज, ये हमारे पास इंटरेस्ट आ गया, माइनस करा, इतने रुपए एडवांस आ गए। अब ये जो एडवांस आ गया ये हम एक साइड में रख लेंगे, वर्किंग नोट में आ गया हमारा। कई बार क्वेश्चन मेन आंसर में पूछ लेता है। अब हम देखेंगे इफेक्टिव कॉस्ट, तो हमें क्या देखना है, सबसे पहले पूरे साल का कमीशन। तो देखिए 71,111 का कमीशन 80 दिन की साइकिल का है, तो 360 डेज की साइकिल का कितना होगा, 320। ऐसे ही इंटरेस्ट 125,156 80 डेज की साइकिल का है, तो 360 डेज का कितना होगा उसे निकाल लीजिए। यहां पर हमने क्या करा है, 31,28,889 पर 18%, यहां तो 80 दिन का था ना, हमने पूरे साल का सीधे 18% ले लिया। तो आप या तो पूरे साल का ले लो, फिर से बताता हूँ, 31,28,889 पर यहां पर तो इंटरेस्ट 80 डेज का है, यहां इंटरेस्ट पूरे साल का चाहिए तो सीधे 18% ले लिया, ऐसे भी कर सकते हैं। दूसरा तरीका क्या है, कितना इंटरेस्ट है 125,156, ये एक साइकिल का है यानी 80 दिन का, तो 360 डेज का कितना होगा आपके पास आंसर आ जाएगा। ओके, तो इंटरेस्ट पूरे साल का ले लिया, कमीशन पूरे साल का ले लिया, क्रेडिट एडमिनिस्ट्रेशन 240 बच जाएगा। बैड डेट 160 लाख की आपकी सेल है, क्रेडिट 1% बैड डेट है, तो 1,60,000 के आपके बैड डेट बच जाएंगे। तो 883 खर्च हुआ, 4 लाख सेव हुआ, नेट कॉस्ट आ गई 8,83,200। अब 8,83,200 सॉरी 4,83,200 की कॉस्ट है कितने एडवांस पर, 30,03,733, multiply by 100, 483,200 divided by 3003733 percentage, हमारे पास आ गया 16.08%, 16.0866, तो 16.088 यानी 9% हमारे पास आ गया। ये फैक्टरिंग का रेट आ गया। यहां पर क्वेश्चन खत्म हो जाएगा तो इतना ही करके आएंगे। फिर क्वेश्चन ने कहा कि बैंक 14% इंटरेस्ट मांग रहा है, तो हमें तो 16% पे पड़ रहा है, बैंक सस्ता है, तो हम फैक्टर को मना कर देंगे। अब हम बैंक से लोन लेंगे, हमें फैक्टर की सर्विसेज की जरूरत नहीं है क्योंकि वो एक्सपेंसिव पड़ रही हैं, तो हम फैक्टर सर्विस को अवेल नहीं करेंगे। 10 नंबर में क्वेश्चन आता है ये। इसके बाद में लास्ट क्वेश्चन बचा है जो हमारा क्रेडिटर्स मैनेजमेंट का है, पेबल्स मैनेजमेंट का। पेबल्स या क्रेडिटर मैनेजमेंट, एक ही क्वेश्चन है स्टडी मैट में।
आरटीपी में भी आज तक हमेशा यही आया, एग्जाम में कभी पूछा नहीं गया, कभी भी आएगा तो 5 नंबर से ज्यादा कोई क्वेश्चन नहीं है। देखिएगा, ABC limited has been offered credit term from its major supplier. अब हम परचेज करने वाले हैं, जैसे डोलके में था वैसे ही हम अब परचेज करने वाले हैं। सप्लायर ने हमें ऑफर दिया है, 2% डिस्काउंट दे रहा है 10 दिन पे पेमेंट करने पर, वरना 45 डेज में पेमेंट हम कर सकते हैं। ABC limited can invest additional cash and can obtain annual return of 25% per annum. ABC limited यानी हमारे पास ऑप्शन है, हम अपने पैसे को 25% पे इन्वेस्ट कर सकते हैं कहीं। इनवॉइस 10,000 रुपए का है, ठीक है। सबसे पहले आप ये सोचो, अगर आज की डेट में पैसा देना पड़े तो कितना देना पड़ेगा। तो आज की डेट में यानी 10 दिन पे पेमेंट करनी पड़े तो 2% डिस्काउंट मिल जाएगी, तो हमें 9800 पे करना पड़ेगा। तो हम दो केस लेंगे। सबसे पहला कि अगर हम डिस्काउंट को एक्सेप्ट कर लेते हैं तो क्या होगा, तो डिस्काउंट ऑफर। अगर हम एक्सेप्ट कर लेते हैं तो पेमेंट करनी पड़ेगी 9800 की, तो 9800 पे कर देंगे, हमारा हाथ खाली हो गया, बात खत्म। दूसरा ऑप्शन है कि हम 9800 की पेमेंट ना करें, बल्कि इस 9800 को कितने दिन के लिए, 2/10 नेट 45 है, तो कितने दिन का गैप है, 35 दिन। तो हम इस 9800 को सप्लायर को ना देके बैंक में इन्वेस्ट कर देंगे, जो भी हमारे पास ऑप्शन है। तो 9800 को इन्वेस्ट करा 35 डेज के लिए, और रिटर्न हमें पता है कितनी कमा सकते हैं हम, 25%। हमें 25% मिली वहां से रिटर्न। तो देखिए कितनी रिटर्न मिली, 9800 35 डिवाइड बाई 365, 25%, 234.9, तो 235 की हमारे पास रिटर्न आ गई। ये हमें रिटर्न मिल गई किसी दूसरी जगह से 35 दिन की। अब हम सप्लायर को पेमेंट करेंगे 45 डे पर, तो जो 2% डिस्काउंट मिल रही थी वो तो मिलेगी नहीं, अब हमें पूरे 10,000 देने पड़ेंगे। तो कोई बात नहीं, अगर हम डिस्काउंट ऑफर को रिफ्यूज कर देते हैं तो हमें 10,000 रुपये देने पड़ेंगे, लेकिन उसी बीच के 35 दिन में हमने अपना पैसा इन्वेस्ट करके 235 कमा लिए, तो हमारे को नेट कॉस्ट कितनी पड़ी, 9765 रुपीज। तो अगर डिस्काउंट लेंगे 9800 देना पड़ेगा, अगर डिस्काउंट नहीं लेंगे 10,000 देना पड़ेगा, लेकिन 235 कमा जाएंगे तो 9765 पड़ेगा। तो इस सिचुएशन में हमें डिस्काउंट को रिफ्यूज कर देना चाहिए। तो हम सामने वाले को बोल देंगे हमें डिस्काउंट नहीं चाहिए, रिफ्यूज कर देंगे डिस्काउंट को। ये हमारे पास डेटर्स मैनेजमेंट का काम खत्म हो गया, बहुत ही बढ़िया, बहुत अच्छे से निपटाया। कोई अब आप लोगों को मैं लाइव चैट ऑन कर रहा हूं। सबसे पहले तो ये बता दो कि एक एक चीज याद आ गई कि नहीं और मजा आ गया कि नहीं। पूरा रिसीवेबल्स मैनेजमेंट ऐसे चुटकियों में हमने खत्म कर दिया, बहुत ही बढ़िया। जल्दी जल्दी बताइए मजा आ गया या नहीं आ गया।
बहुत बढ़िया, बच्चे कह रहे हैं मजा आ गई जी, मौज ही मौज आ गई, बहुत सही। अब देखो मैं एक चीज बताता हूं, अभी हमारा 1.5 घंटे के आसपास का सेशन हुआ है, कैश मैनेजमेंट 30 मिनट का ही है, लेकिन एक चैप्टर से दूसरे चैप्टर पे स्विच करने में अभी हमारा दिमाग ना रिसीवेबल मैनेजमेंट में है, अब हमें जाना है कैश मैनेजमेंट के अंदर। तो जब हमारा दिमाग एक कंसेप्ट से दूसरे कंसेप्ट या एक चैप्टर से दूसरे चैप्टर पे जाता है तो 5-10 मिनट का बीच में ब्रेक होना चाहिए, क्योंकि हमारा दिमाग पूरा अभी डेटर्स फैक्टर इस सब बारे में सोच रहा है। तो कैश मैनेजमेंट पे जाने से पहले बीच में 5-10 मिनट का ब्रेक होना चाहिए, जबकि हमें ब्रेक की जरूरत है नहीं, लेकिन फिर भी 5-10 मिनट का ब्रेक के बाद में हम ज्यादा फ्रेश होकर दूसरे टॉपिक को सोच पाएंगे। तो हम अपने दिमाग से भी डेटर्स मैनेजमेंट को निकाल देंगे और कैश मैनेजमेंट पर चले जाएंगे। ठीक है। हाँ जी, बच्चे कह रहे हैं कि वीडियो को लाइक कर दीजिए। ये कौन नालायक हैं जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया? आपको मालूम है जो भी बच्चे वीडियो को लाइक करते हैं उनके नंबर ऑटोमेटिकली बढ़ जाते हैं। ब्रेक सिर्फ 10 मिनट्स का है, आप स्क्रीन को ऑन भी रख सकते हैं। सिर्फ 10 मिनट्स का ब्रेक है जिसमें आप आंखें बंद करके आराम से शांति से एक ब्रेक ले सकते हैं। सिर्फ 10 मिनट्स का ब्रेक है, उससे ज्यादा की हमें जरूरत ही नहीं है। इतने में हमारा दिमाग सेट हो जाएगा। फिर हम पढ़ेंगे कैश मैनेजमेंट। सिर्फ 10 मिनट का ब्रेक है, आप स्क्रीन को ऑन भी रख सकते हैं इतने।
हाँ जी, इतना ही था बच्चों ब्रेक बस। एक बच्चा कह रहा है अच्छा सर फिर तो मैं 2 बार लाइक कर देता हूँ। बेटा 2 बार लाइक करेगा तो तेरा लाइक he चला जाएगा। <laughs> सर एग्जेम्पशन के लिए स्टडी मटेरियल एंड बूस्टर नहीं है, बिल्कुल। If receivable period is less than credit period then lower to be selected और एल्स रिसीवेबल पीरियड। हमेशा आपको एवरेज कलेक्शन पीरियड ही लेना है, चाहे वो ज़्यादा हो या कम हो। Sir question 22, if we need to select option 2 point means which one we need to select. Question number 22 में, 22 कौन सा था? अरे 22 में हमारे को कुछ थोड़ी सेलेक्ट करना है तीन ऑप्शन में से, वो तो सिर्फ हमें बैलेंसिंग फिगर निकालनी है। और sir in BBQ 29 we have 10,000, हमारे पास बेटा 10,000 है ही नहीं, हमारे पास तो 10वें दिन सिर्फ 9,800 है। अगर हमारे को 45th day तक जाना पड़ेगा यानी 35 दिन बाद, तब हमारे पास 10,000 होंगे। आज तो उसकी वैल्यू 9,800 है। ओके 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 ओके, और कोई? ठीक है, हमारे पास आज की डेट में 9,800 हैं, 10,000 तो वो 35 दिन के बाद बनेंगे। तो हम जब इन्वेस्ट करेंगे जितना पैसा हमारे पास है उतना ही करेंगे। मैचिंग कंसेप्ट है बेसिकली। सप्लायर को कितने दे रहे हो 10th day पर? 9,800। उसी से मैचिंग कंसेप्ट अपनाना है कि 9,800 अगर इन्वेस्ट करूं तो मुझे क्या रिटर्न मिलेगी। ओके, अब हमारे पास, मैं लाइव चैट बंद कर रहा हूं और हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं कैश मैनेजमेंट। ध्यान से देखिएगा, बहुत सिंपल चैप्टर है। आ जाइए, ट्रेजरी एंड कैश मैनेजमेंट बहुत ही सिंपल चैप्टर है, बहुत ज़्यादा आसान। इसकी एग्जाम की प्रोबेबिलिटी बहुत कम रहती है, मैं पहले ही आपको बता दूं, ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। तो कैश मैनेजमेंट से कभी कभार क्वेश्चन आते हैं, 2-3 अटेम्प्ट में एक बार, तो इसीलिए इसके अंदर हमने बहुत कम क्वेश्चन रखे हैं, उन्हीं में से घूम के आपका एक आध क्वेश्चन आ जाएगा। तो बहुत ज़्यादा ध्यान इस चैप्टर के ऊपर देकर हम नहीं चलेंगे। सिंपल सा चैप्टर है, वेटेज बहुत कम है इसकी, अगर आएगा तो 5 नंबर में क्वेश्चन आ जाएगा।
बस। <clears throat> लेकिन कोई भी चीज अनटच ना रहे इसलिए लेकर साथ में चलेंगे। <clears throat> तो कैश मैनेजमेंट के अंदर बेसिकली होता क्या है, हमें आने वाले टाइम के लिए पहले कैश बजट बनाना होता है कि आखिर फ्यूचर में हमारे पास क्या होने वाला है। यानी देखो, आपने सुना होगा कि कई सारी कंपनियां लिक्विडिटी इश्यूज में आ जाती हैं, उनके पास पैसे की शॉर्टेज पड़ जाती है। वो किस लिए पड़ जाती है? क्योंकि वो पहले से बजट बनाकर नहीं चलते। तो हमारे पास FINANCIAL MANAGEMENT कहता है कि आप फ्यूचर में कैश का क्या होने वाला है उसका बजट बना लो। तो हम फ्यूचर में कैश का क्या होने वाला है उसका बजट बनाते हैं। उसके बाद में देखते हैं जो भी रिजल्ट आता है उस पर हमें अब क्या एक्शन लेना है। मान लो हमारा जो बजटेड कैश है, हमारे पास बजटेड कैश आ रहा है 1 लाख रुपए और हमारे पास जो डिजायर्ड कैश बैलेंस है जो हमें रखना चाहिए, तो बजटेड कैश आ रहा है 1 लाख रुपए और जो हमें रखना चाहिए वो है सिर्फ 10,000 रुपए। तो ये कब होने वाला है? ये बजटेड कैश की बात हो रही है, यानी आज से 1 महीने, 2 महीने, 3 महीने बाद की बात है। तो आज से 1, 2, 3 महीने बाद हमारे पास 1 लाख का कैश बैलेंस होगा, जबकि हमें सिर्फ 10,000 रुपए रखने की जरूरत है, उससे ऊपर रखने की जरूरत नहीं है। तो हम 90,000 को कहीं पर इन्वेस्ट करने का प्लान अभी से कर लेंगे। तो हमारे पास, अच्छा कम वाला केस है, हाँ, तो हम अगर हमारे पास है 1 लाख रुपए कैश और चाहिए सिर्फ 10,000, ठीक है, तो ये सिचुएशन हो जाती है हमारी सरप्लस कैश की। इस सिचुएशन में हम पहले से ही प्लान कर लेंगे कि हमें फ्यूचर में कहाँ लगाना है। तो बजट बनाने का क्या रीजन है, आराम से इस बात को समझिएगा कि एकदम से हमारे सामने कोई सिचुएशन आ गई कि आज 1 लाख रुपए शॉर्ट पड़ गए, 2 लाख रुपए शॉर्ट पड़ गए, तो एकदम से कैसे अरेंज करेंगे। तो मैनेजमेंट, FINANCIAL MANAGEMENT, फाइनेंस का मैनेजमेंट हमारे को ये कहता है कि भाई पहले से सोच के चलो आगे क्या होने वाला है, उसकी प्लानिंग करके चलो। तो हमारे पास आया कि जी बजटेड कैश तो ज्यादा है, 10,000 की जरूरत है, तो हम पहले से ही प्लान कर लेंगे आखिर उसको इन्वेस्ट हमें करना कहाँ है। अब मान लीजिए हमारे पास डिजायर्ड कैश बैलेंस है 1 लाख और बजटेड आया 10,000, तो ये तो डेफिसिट हो गया, 90,000 रुपये शॉर्ट पड़ रहे हैं। तो अभी थोड़ी पड़ रहे हैं, 1-2 महीने बाद शॉर्ट पड़ेंगे, तो हम पहले से ही प्लान कर लेंगे कि ये कैश हमें आखिर अरेंज करना कहां से है। तो कैश अरेंज करने का सिंपल सा तरीका होता है कि जो आपके पास मार्केटेबल सिक्योरिटीज अगर हैं उन्हें बेच दीजिए, और इन्वेस्ट करने का तरीका होता है मार्केटेबल सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट करना। तो सरप्लस कैश है तो मार्केटेबल सिक्योरिटीज को परचेज कर लीजिए, और आपके पास डेफिसिट पड़ रहा है तो मार्केटेबल सिक्योरिटीज को बेच दीजिए। इसके बाद में एक सिचुएशन आती है कि जी डिजायर्ड कैश और बजटेड कैश एक बराबर है, तो कोई एक्शन लेने की जरूरत नहीं है। अब हमारे पास कैश बजट कैसा दिखता है? कैश बजट जैसे मान लो 3 महीने का दे दिया, तो पहले ओपनिंग बैलेंस ले लेंगे, कलेक्शन जहां जहां से आएगा वो उठाएंगे, जैसे कैश में आ गया, डेटर से आ गया, कोई और रिसीट आ गई, और कोई रिसीट क्या आ सकती है, डिविडेंड रिसीव्ड, आपने किसी कंपनी के अगर शेयर्स ले रखे हैं, रेंट रिसीव्ड, कमीशन रिसीव्ड, और आपने कोई मशीन बेच दी उससे पैसा मिलने वाला है, इस तरीके से शेयर इशू करने वाले उससे पैसा आएगा, तो जो भी रिसीट है वो सब लिख लेंगे, ये टोटल ये आ जाएगा। फिर जितनी भी पेमेंट्स होनी है आपकी परचेज के लिए आपके पास में, और आप मान लीजिए कोई मशीन खरीद रहे हैं, आप डिविडेंड इशू कर रहे हैं, आप इनकम टैक्स भर रहे हैं, तो जो भी पेमेंट कर रहे हैं वो यहाँ पर पेमेंट में लिख दीजिए, ये आ जाएगा टोटल बी।
अब हम A minus B कर लेंगे। तो जैसे मान लो हमारे पास 10,000 कैश बैलेंस आया, लेकिन क्वेश्चन कह रहा है कि आपके पास 1 लाख रुपए होने चाहिए, तो हम कैश का अरेंजमेंट करेंगे 90,000 और हमारा बैलेंस आ जाएगा 1 लाख रुपए। ये 1 लाख रुपए ही अगली बार ओपनिंग बैलेंस बन जाएगा। ठीक है, अब हमारे पास क्या सिचुएशन हुई, अगली बार ये कैश हो गया हमारे पास 10 लाख और हमारे को सिर्फ 1 लाख ही मेंटेन करना है, तो 9 लाख रुपीज हम कहीं पर इन्वेस्ट कर देंगे। तो हमारा जो भी A minus B आएगा उसमें अगर जरूरत है तो अरेंजमेंट करके जोड़ दो, और अगर एक्सेस है तो कहीं पर इन्वेस्ट कर दो। मोस्ट ऑफ the question में ये A minus B पर ही खत्म हो जाएगा, यानी मोस्ट ऑफ the question में आपको ये नहीं बताया जाएगा कुछ भी, यहीं पर खत्म हो जाएगा आपका क्वेश्चन। तो जो भी कैश आएगा वही अगली बार का ओपनिंग बन जाएगा। लेकिन अगर आगे आपको बता देता है कि हमें इतना कैश बैलेंस मेंटेन करना है, तो जब कम पड़े उसमें ऐड कर दो, जब ज्यादा हो उसमें से लेस कर दो। ठीक है, इसके अलावा एक आता है आपके पास कई बार टोटल का कॉलम। तो टोटल के कॉलम में आपको ध्यान रखना है कि टोटल के कॉलम में जैसे अक्टूबर से शुरू हुआ है तो फर्स्ट अक्टूबर का जो बैलेंस होगा वो हम यहां पर लिखेंगे। उसके बाद अक्टूबर नवंबर दिसंबर की रिसीट, अक्टूबर नवंबर दिसंबर की पेमेंट, अक्टूबर टू दिसंबर की रिसीट, अक्टूबर टू दिसंबर की पेमेंट, और यहां जो क्लोजिंग बैलेंस आएगा वो दिसंबर का क्लोजिंग बैलेंस आ जाएगा 31 दिसंबर पर। तो टोटल वाले कॉलम में क्या करेंगे, अक्टूबर का ओपनिंग लेंगे, तीनों महीने की रिसीट, तीनों महीने की पेमेंट, और लास्ट में क्लोजिंग बैलेंस दिसंबर का आ जाएगा। तो टोटल का कॉलम बेसिकली 1 अक्टूबर से 31 दिसंबर तक को प्रेजेंट करेगा, ओपनिंग यहां से और क्लोजिंग यहां से। तो हमारे पास सेपरेट मंथ अपना बनते रहेंगे, अक्टूबर नवंबर दिसंबर। टोटल में जो पहला महीना होगा उसका ओपनिंग बैलेंस लेंगे और लास्ट में जो लास्ट महीना होगा उसके क्लोजिंग तक हम लोग पहुंच जाते हैं। ठीक है, एक कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है कैश साइकिल बताओ, तो कैश साइकिल इसमें बताइए F plus D minus C। वैसे अगर आप वर्किंग कैपिटल चैप्टर में जाएंगे तो वहां पर कैश साइकिल होती है R plus W plus F plus D minus C, लेकिन यहां पर F plus D minus C लिए जो क्वेश्चन के हिसाब से शॉर्ट थी, R plus W plus F plus D minus C होनी चाहिए कायदे में। तो कोई बात नहीं, ये कैश साइकिल हमने ऐसे यहाँ पर लिख दी है। आपके पास जब भी आएगी हम वर्किंग कैपिटल से ही कैश साइकिल उठाएंगे, वर्किंग कैपिटल में साइकिल आएगी वही साइकिल आगे चलेगी। दूसरा कई बार पूछता है कैश टर्नओवर बताओ, तो कैश टर्नओवर हमारे पास 12 मंथ या 365 डेज लीजिए और एक बार की कैश साइकिल को डिवाइड कर दीजिए। जैसे आपकी एक बार की साइकिल 3 महीने की है तो 12 महीने, एक बार की साइकिल 3 महीने में घूमती है, इसका मतलब हमारा टर्नओवर 4 बार घूमता है। इस तरह से टर्नओवर आ जाता है। एग्जाम में आज तक कभी कैश साइकिल कैश टर्नओवर नहीं पूछा गया। इसके अलावा थ्योरी में आते हैं विलियम जे बाउमल मॉडल और मिलर एंड और मॉडल। इन मॉडल्स पे मैं आऊंगा बाद में, पहले हम लोग न्यूमेरिकल देखेंगे। कैश बजट के कुछ मैंने न्यूमेरिकल्स रखे हुए हैं। ओके, प्रैक्टिकल प्रॉब्लम BBQ 30, आराम से देखिएगा, फेमस क्वेश्चन है।
The following details are forecasted by a company for the purpose of effective utilization and management of cash. Estimated sales and manufacturing cost. April, May, June, July, August, September, 6 महीने आपको दिए हैं। सेल दे दी, मटेरियल दे दिया, वेजेज दे दी, ओवरहेड दे दिया। Okay, credit term 20% sales are on cash. हमें बनाना कब से कब तक का है? हमें बनाना है budget. <clears throat> You are required to prepare monthly cash budget on the basis of above information of for 4 month। 4 महीने का बनाना है जून से, तो हमें जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर इनका बजट बनाना है। ठीक है, अब जरा देखिए, जून की सेल है 5 लाख रुपीज। क्वेश्चन कह रहा है 20% सेल कैश में, तो हम क्या करेंगे, जैसे जून का 1 लाख सेल कैश में हो गया, जुलाई का 98,000 की सेल कैश में हो गई, इसकी 1,08,000 की सेल कैश में हो गई और इसकी 1,22,000 की सेल कैश में हो गई। ये कैश सेल हो गई इन चारों महीने की, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर। आगे कह रहे हैं 50% of the credit sale are collected next month and balance in the following month. तो जो हमारी क्रेडिट सेल है 50%, वो आधी अगले महीने मिलेगी और बची हुई आधी उससे अगले महीने मिलेगी। तो जैसे जून के 5 लाख रुपए हैं, इसमें से 1 लाख रुपए तो जून में मिल गए, ठीक है जी। क्रेडिट सेल कितनी हुई जून की? 4 लाख रुपए। अब इस 4 लाख का आधा जुलाई में मिलेगा, 2 लाख रुपए, और आधा बचा हुआ और आगे अगस्त में मिलेगा। इस तरह से पैसा बटेगा। तो 5 लाख रुपए कैसे गए हमारे पास? जून में 1 लाख रुपए, अब बचे क्रेडिट के 4 लाख, जुलाई में आधी 2 लाख रुपए, अगस्त में कितना बचे हुए 2 लाख रुपए। अब जरा आप लोग इसका बनाइए जुलाई का। जुलाई में 4,90,000 की सेल है, अब बताइए 4.9 लाख की सेल जुलाई में, तो जुलाई में इसका 20% यानी 98,000। अगस्त में इसका कितना हिस्सा मिल जाएगा? 1,96,000, और बचा हुआ हिस्सा सितंबर में 1,96,000। इस तरह से पैसा फ्लोट करेगा सेल का। तो पहले सेल वाला हिस्सा दिखाता हूं मैं आपको। ये देखिए कलेक्शन, हमारे पास जून की 5 लाख की सेल है जिसमें से कैश आ गई यहां पर, ऐसे ही जुलाई, अगस्त, सितंबर की आ गई कैश, ठीक है। अब जो जून का पैसा था 2 लाख और 2 लाख, ये जून वाला पैसा आ गया। मैंने इस पे जे लिख दिया कि जून का पैसा कहाँ मिला, जुलाई में और फिर अगस्त में, ठीक है। इसके बाद में अब जुलाई वाला पैसा देखते हैं। जुलाई का 98 यहां पर मिल गया, बचा आपके पास में 4,90,000 माइनस 20% 392, उसका आधा 196 यहां पर और बचा हुआ 196 उससे अगले महीने सितंबर में मिल गया, ठीक है। इसके बाद में अगस्त की सेल हुई 540, तो 5,40,000 का 20% 1,08,000 आपके पास यहां पर मिल गया और आपके पास बचा 432, जिसका 2,16,000 आधा यहां पर मिल गया और आधा मिलेगा आपके पास अक्टूबर में। अक्टूबर हमें बनाना नहीं है। इसके बाद में हमारे पास आ गई सितंबर की सेल 6,10,000, इसका 20% यहां पर मिल जाएगा 122। बचा हुआ जो 50-50 क्रेडिट सेल का है वो अक्टूबर और नवंबर मिलेगा, वो हमें बनाना नहीं है, ठीक है। अब यहां तक का तो ठीक है, साइकिल आगे तक ठीक चली जाती है। अब इसमें कुछ पीछे के भी डेटा उठाने पड़ते हैं, जैसे कि मई की 4,50,000 की सेल है, उसका 20% यानी 90,000 तो कैश में होगा, बचे कितने, 360 बचे। अब 360 का आधा मई वाला जून में मिलेगा 180 और जुलाई में मिलेगा 180। तो यहां पर मई का 90,000 कैश में मिल गया। अब बचा हुआ 180 जून में और बचा हुआ 180 जुलाई में मिल गया, ठीक है जी। अब मई से पीछे जाएंगे अप्रैल में, तो अप्रैल की 420 सेल है, 420 में से 84,000 तो हो गई कैश में, बची कितनी, 336। 336 का अप्रैल का आधा मई में मिलेगा और आधा जून में, तो मई तो हमें बनाना नहीं है। जून वाला देखते हैं, 1,68,000, तो ये आ गया 1,68,000 जून महीने में। इस तरीके से हमारे पास कलेक्शन आएगा। तो एक तो इसमें हमारे को कलेक्शन देखना होता है कि कलेक्शन किस तरह से चल रहा है, आराम से आप करोगे समझ में आ जाएगा आपको, आसान है। इसके बाद में कह रहे हैं credit allowed by supplier is 2 month. तो क्रेडिट किस चीज का मिलता है, मटेरियल का। तो मटेरियल का क्रेडिट 2 मंथ का है, इसका मतलब पहले मैं आपको ये सेल वाला पार्ट दिखा देता हूं, कैश एंड सेल कलेक्शन। तो देखिए जून में इतना कलेक्शन हो गया टोटल, कैश वाला और क्रेडिटर वाला, कैश वाला और डेटर वाला, कैश और क्रेडिट सेल, कैश और क्रेडिट, इसका इतना, इसका इतना, इसका इतना, चारों महीने की सेल आ गई हमारे पास। ये हमने कैश और कलेक्शन यहाँ पर लिख दिया, ठीक है। इसके बाद में हमारे पास अब सप्लायर ले रहा हूँ, एक एक चीज लेता जाऊंगा और आपको दिखाता जाऊंगा। रिसीट वाला रिसीट में, पेमेंट वाला पेमेंट में। Credit allowed by supplier 2 months है, तो क्रेडिट अलाउड बाई 2 मंथ्स को कैसे कैलकुलेट करना है, ऐसे जैसे अप्रैल का है, अप्रैल के 2 लाख रुपए मटेरियल के अप्रैल में नहीं दिए जाएंगे, मई में नहीं दिए जाएंगे। गिनने का तरीका समझ रहे हो, अप्रैल का पैसा अप्रैल में नहीं दिया जाएगा, मई में नहीं दिया जाएगा, कब दिया जाएगा, जून में। तो 2 लाख रुपए जून में दिए जाएंगे। ये आ गए पेमेंट टू क्रेडिटर, 2 लाख रुपए जून में दे दिए। अब इसके बाद में 2,10,000 जुलाई में, 2,60,000 अगस्त में और 2,82,000 सितंबर में आ जाएंगे। तो 2 10, 2 60, 2 82, ये आ गया। इसके बाद में अगला आइटम, कह रहे हैं and delay in payment of wages is half month. तो हाफ मंथ में क्या होता है, हाफ मंथ का मतलब है 50%। तो जितनी भी वेजेज है, जैसे मान लो आपकी वेजेज जून की बात करता हूं मैं, 165 है, 165 की वेजेज है। तो हाफ मंथ का मतलब होता है कि 1 तारीख से 15 तारीख तक जो भी वर्कर काम करेंगे उनकी पेमेंट 16 से 30 तारीख तक मिल जाएगी, और जो वर्कर 16 से 30 तारीख तक काम करेंगे उनकी पेमेंट अगले महीने 1 से 15 तारीख तक मिलेगी। फिर से समझिएगा, 165 पूरे महीने की वेजेज है, तो 1 से 15 तारीख तक की वेजेज कितनी हो गई, 82,500, और 16 से 30 तक 82,500, 50-50% हो गई। तो 1 से 15 तारीख तक की जो वेजेज है वो 16 से 30 आधे महीने के बाद मिल जाएगी, तो 82,500 आपको अगले 15 दिन में मिल जाएंगे। और 16 से 30 तक के जो पैसे हैं वो आपको अगले महीने मिलेंगे। तो जैसे हमारे पास मान लीजिए जून का मंथ है, तो जून की जितनी भी वेजेज होंगी उसका 50% तो जून में पे हो जाएगा और बचा हुआ 50% जुलाई में पे होगा। तो हमारे पास यहाँ पर जैसे जून का है तो 50% अब 50% जुलाई में, जुलाई का 50% जुलाई में, 50% अगस्त में, अगस्त का 50% अगस्त में, 50% सितंबर में, सितंबर का 50% सितंबर में और 50% अक्टूबर में। अक्टूबर हमें बनाना नहीं है। अब जून के महीने में एक मई का हिस्सा और आएगा, क्योंकि मई के जो 160 हैं, 160 का 50% यानी 80,000 मई में दे दिया गया होगा, बचा हुआ 80,000 जून में दिया जाएगा। तो हमारे पास यहाँ पर वेजेज 160 है मई की, 50% मई में और 50% जून में चली गई। जून की अपनी पेमेंट है 50% जून में और 50% जुलाई में चली गई। जुलाई की 50% अपने पास, 50% अगले महीने। अगस्त की 50% अपने पास, 50% अगले महीने। और सितंबर की 170 है तो 170 का आधा 85,000, 50% सितंबर में और 50% अक्टूबर में जानी है, जो अक्टूबर में हमें बनाना नहीं, वरना अक्टूबर में भी दिखाई दे जाता। तो इस तरह से 50-50% वेजेज आ गई। बस अब इन वेजेज को जोड़ लेंगे कि हर महीने कितनी पे हुई, ये हमारे पास वेजेज निकल कर आ जाएगी। पेमेंट साइड में दिखाएंगे, ये आ गई वेजेज हमारे पास, ठीक है जी। इसके बाद में कह रहे हैं ओवरहेड्स 1 मंथ का क्रेडिट है, इसका मतलब जून के ओवरहेड जुलाई में, जुलाई के अगस्त में, अगस्त के सितंबर में दिए जाएंगे और मई के दिए जाएंगे जून में। तो मई के 40,000 जून में, जून के 38,000 जुलाई में। तो मई में 40, वो जून में 40, जुलाई में 38, फिर 37,500, ये एक एक महीने आगे बढ़ाना है, ठीक है। इसके बाद में क्वेश्चन आपसे कह रहा है interest 12% debenture on 5 lakh is to be paid half yearly in June and December. तो 5 लाख रुपए का इंटरेस्ट 12% से हुआ 60,000 पूरे साल का।
क्वेश्चन कह रहा है हाफ ईयरली, हाफ ईयरली हो गया 30,000, तो कह रहे हैं 30,000 तो जून में देंगे और 30,000 दिसंबर में देंगे। तो हमें दिसंबर तो बनाना नहीं, जून बनाना है, तो जून में पेमेंट दिखा देंगे 30,000 की। ये 30,000 की पेमेंट जून में आ गई इंटरेस्ट की। ओके, इसके बाद में कह रहे हैं अगला डिविडेंड ऑन इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट पे डिविडेंड हमें मिलेगा। Dividend on investment 25,000 to be received in June 10, तो 25,000 रुपए का डिविडेंड आपको मिलेगा, रिसीट में आएगा जून महीने के अंदर, तो डिविडेंड आ गया जून महीने के अंदर रिसीट साइड में। ओके, इसके बाद में कह रहे हैं a new machinery will be installed in June at a cost of 4 lakh which is payable in 20 monthly installment from July. जुलाई से मंथली इंस्टॉलमेंट जानी है, 4 लाख की मशीन है, 20 इंस्टॉलमेंट जानी है, तो 20,000 की इंस्टॉलमेंट आ गई। कब से? जुलाई से शुरू होनी है, तो जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, ऐसे 20 महीने तक 20-20 हजार रुपए आपके पास से जाते रहेंगे। तो आ गई मशीन 20 20 20 जुलाई से। इसके बाद में क्वेश्चन कह रहा है advance tax to be paid 15,000 in August, तो अगस्त में एडवांस टैक्स पे कर दो 15,000। ये रिसीट और पेमेंट के सारे काम हमारे हो गए। ओके जी, अब बस ओपनिंग क्लोजिंग बैलेंस बचा है, आ जाओ, ये देखिएगा, cash balance on 1 June 2010 is expected to be 45,000, तो जून का ओपनिंग बैलेंस आ गया 45,000, ठीक है। And the company wants to keep it at the end of every month, हम हर महीने के आखिरी में भी every month around this figure, इसी फिगर के आसपास रखना चाहते हैं, तो हम 45,000 के आसपास ही अपना क्लोजिंग बैलेंस भी रखना चाहते हैं। Okay ji, the excess cash in multiple of 1000 rupees, जो भी फालतू पैसा होगा 1000 के मल्टीपल्स में, जैसे मान लो मेरे पास 45,100 रुपए हैं, तो 100 रुपए फालतू हैं, लेकिन 1000 के मल्टीपल में नहीं है तो कुछ नहीं करेंगे। 45,700 है तो 700 रुपए फालतू हैं, पर 1000 के मल्टीपल में नहीं है, कुछ नहीं करेंगे। लेकिन मान लो मेरे पास हो गए 46,000, तो कितने रुपए फालतू हैं? 1,000 रुपए। किसके मल्टीपल में है? 1000 के मल्टीपल में, तो 1,000 रुपए हम इन्वेस्ट कर देंगे। तो कह रहे हैं the excess cash in multiple of 1000 being put in fixed deposit, तो हम जो भी मल्टीपल ऑफ 1000 में फालतू पैसा होगा वो निकाल देंगे। तो हमने सबसे पहले निकाला ए माइनस बी किया 85,500। अब जरा निकालिए 85,500 45,000 रुपए से कितना ज्यादा है, तो जी 40,500 रुपए ज्यादा है। अब 40,500 में मल्टीपल ऑफ 1000 में इन्वेस्टमेंट होगा, यानी 1,000 के मल्टीपल में, तो 40,000 रुपए हम इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो 40,000 रुपए इन्वेस्ट हो गए, बाकी हमारे पास क्लोजिंग बैलेंस बची है, ये ओपनिंग बैलेंस बन जाएगा। अगले महीने 90,500 है आपके पास, 45,000 से कितने ज्यादा हैं? 45,500। मल्टीपल ऑफ 1000 कितने हैं? 45,000, तो 45,000 इन्वेस्ट हो गए, बाकी बच गए। अगले महीने 52,000 है हमारे पास, 52 कितने ज़्यादा हैं 45 से? 7,000 रुपये। मल्टीपल ऑफ 1000 कितने? पूरे 7,000 ही मल्टीपल ऑफ 1000 में है, तो 7 के 7,000 इन्वेस्ट हो गए, 45,000 बच गए। फिर बचे 48,700। 45,000 से कितने ज़्यादा हैं भैया? 3,700 फालतू हैं। मल्टीपल ऑफ 1000 में कितने? सिर्फ 3,000, तो 3,000 रुपये हमारे लग गए, बाकी हमारे पास क्लोजिंग बैलेंस बच गया। सिंपल क्वेश्चन होता है, आसान। इन्हीं में से 2-3 क्वेश्चन है बस, इन्हीं में से एक क्वेश्चन कोई ना कोई आपका एग्जाम में फंस जाएगा अगर इस चैप्टर से आया तो। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, देखते हैं इसको। The following information relates to Jeta Limited, a publishing company. Sale price of a book ₹15. Sales are made on credit through a book club and invoice on the last day of the month. कोई लेना देना नहीं इससे। Variable cost of production per book is material 5 रुपए, लेबर 4 रुपए, ओवरहेड 2 रुपए। ठीक है। The sales manager has forecasted the following volume. नवंबर से लेकर अगस्त तक कितनी सेल होगी बता दी। Customer are expected to pay as follow, 1 month after sale 40%, 2 month after sale 60%। तो पहले तो हम सेल निकाल लेंगे। हमें बनाना कब से कब तक का है? 6 महीने का बनाना है, जनवरी से जून। तो जनवरी से जून तक का हमें बनाना है। जितनी भी सेल जनवरी में होगी उसका 40% एक महीने बाद यानी जुलाई में, सॉरी फरवरी में, जनवरी की जो भी सेल होगी उसका 40% फेब में और मार्च में 60% रिसीव होगा। तो सबसे पहले हम ये जहां से सेल दी हुई है, ये इतने फालतू महीने क्यों दिए गए हैं? क्योंकि पीछे की सेल का इफेक्ट आएगा। तो नवंबर से लेकर अगस्त तक की सेल दी गई है, हम ले लेंगे। हमारे पास हमें बनाना है 6 महीने का, कब से कब तक? जनवरी से जून तक का। तो ठीक है, हम नवंबर से लेकर जून तक की सेल उठा लेंगे क्योंकि सेल आगे आगे आपको रिसीव होनी है। तो जून का कुछ हिस्सा जुलाई में मिलेगा, अगस्त में मिलेगा, इस तरह से चलेगा। तो हमारे पास सबसे पहले सेल के लिए ये आ गई सेल। नवंबर में 1000 बुक बिकेंगी, 15 रुपए की एक बुक है, 15,000। आपके 40% उसके अगले महीने यानी दिसंबर में मिलेंगे और 60% जनवरी में मिलेंगे। ठीक है, फिर दिसंबर में भी 15,000 की सेल होगी, 6,000 जनवरी में और 9,000 आपके फेब में। फिर 15,000 की सेल होगी, 6,000 फेब में, 9,000 मार्च में। 40 60 40 60 अगले अगले महीने चलेंगे। फिर फेब में 18,750 की सेल होगी जिसका 40% मार्च में और 60% अप्रैल में आ गया। इस तरह से कैलकुलेट की, जैन, फेब, मार्च, अप्रैल, मई, जून, ये हमारे पास सेल निकल कर आ गई। तो हमारे पास आ गया सेल कि भाई सेल इतनी आ गई हमारे पास। ठीक है, सेल के बाद में क्वेश्चन आगे कह रहा है the company produce the books 2 months before they are sold. तो जो भी बुक हम बनाते हैं वो 2 महीने पहले ही बना के रख लेते हैं, यानी कि अगर अप्रैल में 2000 बुक आपकी सेल होनी है तो वो 2 महीने पहले फेब में ही बनाकर तैयार कर लेंगे। तो हम जितनी भी सेल होती है उसे 2 महीने पहले बनाकर तैयार कर लेते हैं। And creditor for material are paid 2 months after production, और क्रेडिटर को 2 महीने के बाद पेमेंट करते हैं। तो सबसे पहले हम यहां पर आएंगे, देखिएगा इसे आपको यहां से लिंक करना पड़ेगा। ये दी हुई है सेल, ओके, 2 महीने पहले बनाना है। तो क्वांटिटी प्रोड्यूस कैसे होगी देखिए, जनवरी में जो बनाना है वो नवंबर में, जनवरी में जो बेचना है वो नवंबर में बनाना पड़ेगा 2 महीने पहले। फेब में जो बेचना है वो दिसंबर में बनाना पड़ेगा। मार्च में जो बेचना है वो जनवरी में बनाना पड़ेगा। अप्रैल में जो बेचना है वो 2 महीने पहले फेब में बनाना पड़ेगा। मई में जो बेचना है वो मार्च में बनाओ। जून में जो बेचना है वो अप्रैल में बनाओ। अब आगे का जुलाई और अगस्त में जो बेचना है 2200 और 2300, वो 2200 और 2300 मई और जून में बनाया जाएगा। ठीक है जी, ये आ गई प्रोडक्शन कैसे होगा। 5 रुपए पर यूनिट आपकी मटेरियल कॉस्ट है, तो 1000 यूनिट पे 5000, इस तरीके से आपकी मटेरियल कॉस्ट निकल आई। क्वेश्चन ने कहा है कि हम मटेरियल की जो पेमेंट करते हैं वो मटेरियल की पेमेंट हम कैसे करते हैं। Material are paid 2 months after production, production के 2 महीने बाद। तो यहां पर जो भी आपकी पेमेंट बन रही है अब वो 2 महीने बाद पे होगा। यहां जो बन रही है 2 महीने बाद, 2 महीने बाद, 2 महीने बाद, 2 महीने बाद, 2 महीने बाद। अब हमारे पास जैन, फेब, मार्च, अप्रैल, मई, जून की पेमेंट आ गई क्रेडिटर्स की, या ये पेमेंट टू परचेज ये निकल आई। ठीक है जी। इसके बाद में क्वेश्चन कह रहा है variable overhead paid in the month following production, अगले महीने पे कर देंगे। ठीक है। And are expected to increase by 25% in April. तो भाई अभी कितने थे आपके पास ओवरहेड? ओवरहेड थे 2 रुपए के। ठीक है, ये अप्रैल में 25% बढ़ जाएंगे, 2 रुपए का 25% तो 2.5 रुपए के हो जाएंगे अप्रैल से, और ये एक महीने बाद ही पे हो जाते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हमारे पास क्वांटिटी प्रोड्यूस, जितनी क्वांटिटी बनाएंगे वो हम ऊपर समझ चुके हैं कि क्वांटिटी प्रोड्यूस कैसे आती है, इस तरह से जितनी भी सेल होनी है उससे 2 महीने पहले, तो सेम क्वांटिटी यहाँ पर लिखी हुई है। तो आपके नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च तक 2 रुपए के हिसाब से लगेंगे, 2000, 2500, 3000, 4000 और यहाँ पर 3800। अप्रैल से 2.5 रुपए लगना शुरू हो जाएगा, 2.5 रुपए पर यूनिट, तो यहाँ पर 2.5 रुपए पर यूनिट शुरू हो जाएगा। ठीक है जी।
ये पे कब होंगे? ये एक महीने बाद ही पे हो जाते हैं, तो ये 2000 रुपये अगले महीने, 2500 यहाँ, 3000, 4, 38, 55, 55 ये आ गए। हमें कौन से उठाने हैं? जनवरी से लेकर जून तक के हम उठा लेंगे। तो यहाँ पर वेरिएबल ओवरहेड की पेमेंट आ गई जी, ठीक है। इसके बाद में क्वेश्चन कह रहा है 75% of wages are paid in the month of production. Wages का 75% हिस्सा तो उसी महीने पे हो जाता है, and 25% in the following month, 25% अगले महीने पे होगा। अब wage increase 12.5% will take place on 1 March. Wages 12.5% March से बढ़ जाएंगी। वेजेज हैं कितनी? 4 रुपए, 12.5% बढ़ जाएंगी मार्च से, तो मार्च से ये आपकी 4.5 पर यूनिट हो जाएगी। वैसे 4 रुपए, वैसे 4.5 हो जाएगी। तो वही हमारी फिर से यूनिट प्रोड्यूस्ड 4 रुपए रहेगी कहां तक? फेब तक। तो ये हमारे पास यहां तक 4 रुपए रहेगी, ठीक है। और मार्च से 4.5 हो जाएगी। तो यूनिट प्रोड्यूस 4 रुपए मल्टीप्लाई करो, 4000 रुपीज, 5000 ऐसे आ गया। अब इसका करना क्या है, इसको दो हिस्सों में बांटना पड़ेगा। 75% इसी महीने और बचा हुआ आपका 25% अगले महीने। तो 4000 का 75% इसी महीने, बचा हुआ 25 यहाँ पर, 5000 का 75 यहाँ पर, 25 अगले महीने, 6000 का 75 इसी महीने, बाकी 25 अगले महीने। इसमें जनवरी से जून तक का डेटा उठाएंगे, वो यहाँ पर हम फिल कर देंगे। बस इतना ही है इसमें। इसके बाद में आसान है। अब A company is going through a restructuring and will sell one of its freehold property in May for 25,000. मई में आप एक प्रॉपर्टी बेचोगे, पैसे आएंगे, तो रिसीट में 25,000 रुपये मई में आ गए, ठीक है। इसके बाद में कह रहे हैं and also planning to buy a new printing press in May for 10,000। 10,000 रुपये की मई में खरीदेंगे, खरीद लो भैया 10,000 रुपये की प्रिंटिंग प्रेस खरीद ली, ठीक है जी। इसके बाद में कह रहे हैं depreciation is currently 1,000 per month and will rise 1,500 after purchase of new machine. तो अभी डेप्रीशिएशन 1000 है, फिर 1500 हो जाएगा। डेप्रीशिएशन नॉन कैश आइटम है, हमारे कैश बजट में डेप्रीशिएशन नहीं आता। कंपनी का कॉर्पोरेट टैक्स 10,000 है जो मार्च में ड्यू है। मार्च में 10,000 की पेमेंट करो भाई, मार्च में 10,000 की पेमेंट आ गई। अच्छा, प्रिंटिंग मशीन ऊपर थी। इसके बाद में कह रहे हैं company presently has cash balance 1500, तो कैश बैलेंस का ओपनिंग आ गया 1500। इसके बाद में क्वेश्चन खत्म हो गया, इसमें और कुछ नहीं है। इसमें क्वेश्चन ने आपसे ऐसा नहीं कहा कि कोई ओपनिंग क्लोजिंग बैलेंस मेंटेन करो और या फिर हमें मिनिमम बैलेंस इतना रखना है, ऐसा करना है। तो ए माइनस बी जो आएगा वही अगले महीने का ओपनिंग आ गया, अगले महीने का ओपनिंग माइनस में आ गया तो भी ओपनिंग। अब सर माइनस में कैसे आ सकता है? बेटा ये बजट बन रहा है, बजट यानी फ्यूचर की बात हो रही है, तो एक्चुअल में कैश बैलेंस माइनस में नहीं हो सकता। आपने पढ़ा होगा ओवरड्राफ्ट के केस में हो सकता है, पर ये हम बजट बना रहे हैं, बना ही इसीलिए रहे हैं। जैसे यहां पर माइनस में बैलेंस आ रहा है तो हमें 3 महीने पहले ही मालूम है कि 3 महीने बाद हमारा बैलेंस माइनस में हो सकता है, तो हम अभी से इंतजाम रखेंगे कि 3 महीने बाद पैसे की जरूरत पड़ेगी।
तो आपने बजट बनाया और काम खत्म, ठीक है। BBQ 32 बड़ा ही फेमस क्वेश्चन है, आजकल हॉट क्वेश्चन चल रहा है ये, हर RTP में आ जाता है। अभी मई वाली RTP में आया, नवंबर वाली में आया, उससे पहले भी हर RTP में आ रहा है, MTP में आ रहा है। तो क्वेश्चन बड़ा सिंपल, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। You are given below the P&L account for 2 years of a company. ये आपको P&L account 2 साल का दे दिया, ठीक है। ओपनिंग स्टॉक दिया है, इसमें रॉ मटेरियल की परचेज दी है, ओपनिंग स्टॉक के साथ हमेशा परचेज होती है। स्टोर दिए हैं, manufacturing expense, other expense, depreciation, by में सेल दी है, क्लोजिंग स्टॉक दिया है, मिसलेनियस इनकम और ये नेट प्रॉफिट दिया है। ये 2 साल का आपको बना के दे दिया। Sales are expected to be 12 crore in year 3। आपसे ईयर 3 का भी P&L बनवाएगा। तो पहले तो मैं ईयर 3 में जाकर आपको सेल दिखा देता हूं। ये लैक्स में ये आ गया जी, 1212 करोड़, हाँ 12 करोड़ की आपकी सेल आ गई। Okay, as a result other expense will increase by 50,000। तो अदर एक्सपेंस कहां पर है भाई? अदर एक्सपेंस 1 करोड़ चल रहे हैं ईयर 1 और ईयर 2 में, तो 50 लाख रुपए बढ़ जाएंगे। तो अदर एक्सपेंस हमारे यहाँ पर ये आ गए 150 लाख, ठीक है जी। ईयर 3 की बात कर रहे हैं, आ गया। अब आगे कह रहे हैं बिसाइड्स अदर चार्जेस, बाकी चार्जेस को छोड़ के 50,000 बढ़ जाएगा। Only raw material are in stock, सिर्फ रॉ मटेरियल का स्टॉक है, फिनिश गुड WIP कुछ नहीं है। Okay, assume sales and purchase are in cash term and closing stock is expected to go up by the same amount as between year 1 and 2। कह रहे हैं ईयर 1 और 2 में जितना स्टॉक बढ़ा है उतना ही अब बढ़ जाएगा। तो ईयर 1 में 1 करोड़ का स्टॉक था जो 1 करोड़ 50 लाख का हो गया। इसका मतलब अब आप 50 लाख का स्टॉक और बढ़ा लोगे। ईयर 1 और 2 में 50 लाख का बढ़ा था तो 50 लाख का अब हम स्टॉक बढ़ा देंगे। इसमें हमने P&L account में रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड ले लिया है। अगर आपने रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड लिया है तो ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक दिखाने की जरूरत नहीं है, अदरवाइज ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक दिखाते तो वहां पर हम शो कर देते। अब हमें ध्यान रखना है कि 50 लाख का स्टॉक हमारा बढ़ा है और वो P&L account में अभी शो नहीं हो रहा, ओके, क्योंकि हमने रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड लिया है, ठीक है। इसके बाद में कह रहे हैं only raw material this this you may assume that no dividend is being paid, कोई डिविडेंड नहीं दे रहे। The company can use 75% of cash generated to service a loan. हमारे पास जितना भी कैश आएगा उसका 75% से हमें कोई लोन चुकाना है। तो हम ये जानना चाहते हैं calculate how much cash from operation will be available in year 3 for the purpose. अब पहले तो थर्ड ईयर का आपको पूरा P&L बनाना पड़ेगा और जो भी हमारे पास कैश बैलेंस आएगा उसका 75% हम यूज करेंगे। अब यहां पर यह मुद्दा आता है कि ईयर 1 और 2 दो ईयर हैं और ईयर 3 बनाना है, तो हम इन दोनों ईयर्स को बेस लें या ईयर 3 को ईयर 2 के बेस पे बनाएं। तो स्टडी मॉड्यूल ने कहा है कि जो लेटेस्ट ईयर है उसके बेसिस पे बनाओ, यानी हम फर्स्ट ईयर को नहीं देखेंगे, फर्स्ट ईयर गया, अब सेकंड ईयर देखना है। एक एक खर्चा देखते हैं। ओपनिंग स्टॉक 1 करोड़ है, 4 करोड़ का रॉ मटेरियल परचेज किया और क्लोजिंग स्टॉक 150 है, तो हमारे पास 100 प्लस 400 की purchase minus closing stock 150, raw material हो गया हमारे पास 350। 350 लाख का रॉ मटेरियल 10 करोड़ की सेल पर है, तो 350 लाख का मटेरियल 1000 लाख की सेल पर है। It means 35% हमारा मटेरियल कंज्यूम होता है। तो 350 का मटेरियल लगता है 1000 लाख की सेल पर, तो 1200 लाख की सेल पर कितना लगेगा? 350 divide by 1000 multiply by 1200, 420। तो हमारा 420 आ गया मटेरियल, सीधे कंज्यूम्ड उठा लिया, ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक नहीं दिखाया, ठीक है। अब इसके बाद में स्टोर मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस, ये वेरिएबल माने इन्होंने, तो स्टोर 120 के लगते हैं 1000 की सेल पर, तो 1200 पर कितने लगेंगे? 144, 144 स्टोर आ गए। इसके बाद में मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस 160 लगते हैं 1000 लाख की सेल पर, तो 1200 पर कितने लगेंगे? 192, 192 आ गए। अदर एक्सपेंस के बारे में क्वेश्चन ने कह ही दिया था 50 लाख बढ़ा देना, तो हमारे पास यहाँ पर थे 100 लाख, उसे हमने 150 लाख कर दिया था, ठीक है। डेप्रीशिएशन फिक्स खर्चा होता है, तो 1 करोड़ है, यहाँ पे भी 1 करोड़ ही रहेगा। इसमें एक अदर इनकम आ रही है हर साल 10-10 लाख की, तो हम ये मानेंगे थर्ड ईयर में भी वो अदर इनकम आती रहेगी, आती रहेगी, ठीक है। यहाँ पर ये सारा लिखा हुआ है, मटेरियल कंज्यूम कैसे निकाला और आपके स्टोर कैसे निकाले, मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस कैसे निकाले, सब कुछ सेकंड ईयर के बेसिस पर निकाला है। तो स्टडी मैट ने बोला था कि सेकंड ईयर के बेसिस पे निकालना है, इसलिए ऐसा किया गया है, वरना फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर किसी में से भी कोई भी बेस लिया जा सकता था, ठीक है। ये हमारे पास निकल कर आ गया। अब हमारे पास इनकम स्टेटमेंट बनकर आ गया है, तो हमारे पास जो प्रॉफिट आ रहा है वो जरा देखिए कितना आ रहा है यहाँ पर। थर्ड ईयर का प्रॉफिट 204 लैक्स है, तो इसका मतलब 204 लाख का प्रॉफिट है। इसमें अगर मैं नॉन कैश खर्चे जोड़ दूं तो इतना कैश मेरे पास अवेलेबल होना चाहिए। तो मेरे पास नेट प्रॉफिट 204 लाख, इसमें डेप्रीशिएशन जोड़ो जो नॉन कैश आइटम है, नॉन कैश आइटम, क्योंकि इसमें आपकी जेब से कैश नहीं गया होगा, तो 304 लाख हमारे पास हो गए। इस P&L में 50 लाख रुपए का एक स्टॉक है जो नजर नहीं आ रहा। क्वेश्चन ने कहा था कि जो हमारा क्लोजिंग स्टॉक है वो हमारा सेम अमाउंट से बढ़ेगा जितना ईयर 1 और 2 में बढ़ा है। तो ईयर 1 में 1 करोड़ था, ईयर 2 में 1 करोड़ 50 लाख, तो 50 लाख का स्टॉक हमारा बढ़ा था। तो वो जो स्टॉक आप खरीदोगे उसके लिए भी तो पैसे गए होंगे, तो 50 लाख आपके स्टॉक की वजह से चले गए होंगे, तो 254 लाख का आपका कैश फ्लो आ गया। इसका 75% हम लोन पे करने के लिए यूज कर सकते हैं, 1 करोड़ 90 लाख 50,000। इसमें कई बच्चों का क्वेश्चन ये आता है, ये स्टडी मैट का सॉल्यूशन है, आरटीपी में भी ऐसे ही आता है। कई बच्चों का क्वेश्चन ये आता है कि सर हम ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक नहीं दिखा सकते क्या? दिखा सकते हैं बिल्कुल, मैं आपको बताता हूँ ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक कैसे दिखाएंगे। ये देखिए, हमारे पास जो सेकंड ईयर का क्लोजिंग स्टॉक है 1 करोड़ 50 लाख, ये बन जाएगा ओपनिंग। मैं यहाँ पे लिख के दिखाता हूँ, यहाँ मैं ओपनिंग लिख रहा हूँ, 150 लाख आपका आ जाएगा ओपनिंग स्टॉक। यहाँ रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड की जगह पे आएगा परचेज, और यहां पर आपका आ जाएगा क्लोजिंग स्टॉक। अब जरा मुझे बताइए परचेज की फॉर्मूला क्या होता है? परचेज का फॉर्मूला होता है raw material consumed plus closing stock minus opening stock. Consumed कितना आया था हमारा? कंज्यूम्ड हमारा आया था 420 लाख। 420 लाख की कंजम्पशन है। क्लोजिंग स्टॉक अब हम रखेंगे 200 लाख। वो क्यों? 1 करोड़ से 150 करोड़, 1.5 करोड़ का हो गया। क्वेश्चन ने कहा था जितना ईयर 1 से 2 में बढ़ा है उतना ही ईयर 2 से 3 में बढ़ा देना, तो ये 2 करोड़ का हो जाएगा स्टॉक, 50-50 लाख बढ़ रहा है, तो हमारा हो गया 200 लाख। ओपनिंग स्टॉक है 150 लाख, तो परचेज हो गई 470 लाख। तो यहाँ पर हमारी परचेज फिर रॉ मटेरियल कंज्यूम की जगह यहाँ पर आ जाएगा 470 लाख और क्लोजिंग स्टॉक आ जाएगा आपका 200 लाख। इस तरह से ये नजर आ जाएगा। That's it, और कुछ भी नहीं। आंसर तब भी सेम रहेगा, प्रॉफिट तब भी उतना ही आएगा। ओके, ये हमारे पास हो गया लास्ट क्वेश्चन। लास्ट क्वेश्चन के लिए अब हम जाएंगे बाउमल साहब पर और उन पर। हमारे पास दो कैश मॉडल हैं थ्योरी में। एक William J Baumol model. William J Baumol model ये कहता है कि अगर आपको पता है कि पूरे साल आप कितना कैश इस्तेमाल करते हो, आपको एनुअल रिक्वायरमेंट ऑफ कैश पता है, तो आप बाउमल मॉडल को कैश ट्रांजैक्शन के लिए यूज कर सकते हैं। कैश ट्रांजैक्शन इन्होंने क्या मानी है? कैश मॉडल्स ने ये माना है कि हमारे पास जो एक्सेस कैश होता है वो हम मार्केटेबल सिक्योरिटीज में लगा देते हैं और मार्केटेबल सिक्योरिटीज हमें देती हैं रिटर्न। देखो, पैसा आपके पास या तो करंट अकाउंट में पड़ा रहेगा, अगर आप करंट अकाउंट में पैसा रखते हो तो वहां पर कोई रिटर्न नहीं मिलती, करंट अकाउंट में इंटरेस्ट नहीं मिलता, तो करंट अकाउंट में आपको कोई रिटर्न नहीं मिलती। तो जो एक्सेस कैश है आपके पास करंट अकाउंट में वो आपको मार्केटेबल सिक्योरिटीज में लगा देना चाहिए। फिर जब आपको जरूरत पड़ेगी तब आप इसमें से पैसा विड्रॉ कर लेना। लेकिन जब आप पैसा विड्रॉ करते हो यहां से, तो विड्रॉल के टाइम पर ट्रांजैक्शन कॉस्ट लग जाती है कुछ, इनको बेचने के लिए STT, कोई जो भी आपका खर्चा उसमें कैपिटल गेन, तो ऐसे ट्रांजैक्शन कॉस्ट में कुछ चीजें आपके खर्चे में आ जाती हैं। तो कैश मॉडल्स का ये कहना है कि पैसा मार्केटेबल सिक्योरिटीज में लगा दो, वहां से रिटर्न मिलेगी, और जब विड्रॉल करोगे तो कुछ ट्रांजैक्शन कॉस्ट लगेगी। तो पहला मॉडल है विलियम जे बाउमल मॉडल, जो EOQ को फॉलो करता है, मटेरियल चैप्टर के कॉस्टिंग का जो मटेरियल चैप्टर है उसे फॉलो करता है। इसका कहना यह है कि देखो हमारे पास हमें कितना कैश रखना चाहिए, इसमें दो कॉस्ट इन्वॉल्व है। एक तो है हमारे पास ट्रांजैक्शन कॉस्ट और दूसरी है हमारे पास अपॉर्चुनिटी कॉस्ट।
हम अगर बहुत सारा पैसा एक बार में निकालें तो हमारी ट्रांजैक्शन कॉस्ट कम होगी। ये देखिए, ये है कैश निकालने का साइज। अगर आप ज़्यादा कैश निकालोगे तो ट्रांजैक्शन कॉस्ट कम लगेगी। थोड़ा थोड़ा पैसा बार बार निकालोगे तो बार बार पैसा निकालने में बार बार ट्रांजैक्शन कॉस्ट लगेगी। तो अगर आपका ट्रांजैक्शन साइज छोटा है तो आपकी ट्रांजैक्शन कॉस्ट ज़्यादा होगी। तो अगर आप थोड़ा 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 पैसा निकालते हो बार बार तो आपकी ट्रांजैक्शन कॉस्ट बढ़ जाएगी, लेकिन आपकी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट बहुत कम रहेगी, क्योंकि आपका मोस्ट ऑफ the पैसा इन्वेस्टेड है। आप तो बहुत थोड़ा सा पैसा निकालते हो, पैसा इन्वेस्टेड है तो आपकी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट बहुत कम लगेगी, लेकिन ट्रांजैक्शन कॉस्ट बहुत बढ़ जाएगी। अच्छा, अगर आप एक ही बार में सारा पैसा निकाल लेते हो तो क्या होगा, सारा पैसा आपने एक ही बार में निकाल लिया तो ट्रांजैक्शन कॉस्ट तो कम लगी, लेकिन अपॉर्चुनिटी कॉस्ट बहुत बढ़ गई, क्योंकि आप पैसा निकाल के बैठे हुए हो जिस पे कोई ब्याज ही नहीं मिल रहा। तो ये बोले यहाँ पर इन्वर्स रिलेशन है दो कॉस्ट का, एक अपॉर्चुनिटी कॉस्ट और एक ट्रांजैक्शन कॉस्ट। तो ऐसा EOQ में होता था ऑर्डरिंग और कैरिंग कॉस्ट के साथ। तो ये बोले दो कॉस्ट हैं, एक अपॉर्चुनिटी और एक ट्रांजैक्शन, इन दोनों का इन्वर्स रिलेशन है। तो जहां पर ये दोनों एक दूसरे के बराबर हो जाएंगी वहां पर हमारा ऑप्टिमम ट्रांजैक्शन साइज आ जाएगा। तो ऑप्टिमम ट्रांजैक्शन साइज के लिए इन्होंने फॉर्मूला ले लिया, वहां पर होता है हमारे पास 2AO divide by C, यहां पर इन्होंने ले लिया 2U। U का मतलब है, वहां A का मतलब था annual requirement of raw material, यहां U का मतलब है एनुअल रिक्वायरमेंट ऑफ कैश। तो एनुअल रिक्वायरमेंट ऑफ कैश कितनी है, पूरे साल में कितना कैश चाहिए। वहां O था, यहां पर P ले लिया। P का मतलब है ट्रांजैक्शन कॉस्ट कितनी लगेगी आपकी, वहां ऑर्डरिंग कॉस्ट होती थी, और अपॉर्चुनिटी कॉस्ट C की जगह कर दी S, तो S हो गया आपके पास अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। तो यहां पर फॉर्मूला हो गया 2UPS, इसको आप UPSC से याद रख सकते हो, UPSC, ये आ गया आपके पास अंडर रूट 2UP divide by S, और C का मतलब है कितना कैश एक बार में निकालना चाहिए। तो विलियम जे बाउमल मॉडल ये कहता है। इसके बाद में आता है Miller and Orr model. Miller and Orr model क्या कहता है, ये देखिए, मिलर एंड ओर मॉडल कहता है कि हमें नहीं पता कि हमें पूरे साल में कितने कैश की जरूरत है। अगर आपको ये पता ही नहीं पूरे साल में कितने कैश की जरूरत है तो बाउमल मॉडल नहीं लग सकता, क्योंकि बाउमल मॉडल में हमें एनुअल कैश की जानकारी होनी चाहिए। तो ये कहता है मिलर कि भाई किस साल में कितना कैश चाहिए इतना कंपनी को कहाँ पता होता है, लिक्विडिटी की तो कभी भी जरूरत पड़ सकती है। ये बोले कि हम एक काम करते हैं, हम तीन लिमिट बनाते हैं। एक है जीरो, जीरो लिमिट का मतलब है मिनिमम कैश बैलेंस आपको कितना रखना है, जैसे 10,000 रखना है तो वो जीरो या ओ से रिप्रेजेंट करेंगे। इसके बाद में एक है हमारे पास जेड, जो है रिटर्न पॉइंट। रिटर्न पॉइंट का मतलब वापस कहां आना है। और इसके बाद में एक है एच, एच का मतलब है हाईएस्ट कैश कितना हो सकता है। ठीक है, तो हाई लिमिट, रिटर्न पॉइंट और जीरो यानी मिनिमम लिमिट। अब ये क्या कहता है कि आपके पास जो पैसा है वो जीरो लिमिट से ऊपर होना चाहिए। जीरो लिमिट का मतलब कैश जीरो नहीं है, जीरो लिमिट का मतलब है कि मिनिमम कैश कितना रखना चाहते हो, जैसे 10,000, तो 10,000 ये वाली लाइन रिप्रेजेंट कर रही है आपकी कि 10,000 पर है। ठीक है जी। अब हमारे पास में मिलर साहब कहते हैं कि जैसे देखो आपके पास इतना पैसा था, ये अक्टूबर मंथ बना रहे हैं, तो अक्टूबर की पहली तारीख को कुछ पैसा आया, कुछ गया, कुछ आया, कुछ गया, कुछ आया, कुछ गया, कुछ आया, छू गया, यहां पर टच हो गया। टच होने का मतलब है आप हाईएस्ट लिमिट पे पहुंच गए। अब आपके पास पैसा एक्सेस है, इस पॉइंट को छूने का मतलब है आपके पास एक्सेस पैसा है। एक्सेस पैसा है तो अब आपको इसे क्या करना चाहिए, इन्वेस्ट कर देना चाहिए। कहां पर करेंगे, मार्केटेबल सिक्योरिटीज में। तो जैसे ही आप इस पॉइंट को छुएंगे आपको मार्केटेबल सिक्योरिटीज में पैसा लगा देना चाहिए। कितना, इतना कि आप वापस रिटर्न पॉइंट पर आ जाएं। तो जैसे मान लो हाईएस्ट है 10 लाख, रिटर्न पॉइंट है आपका 3 लाख, तो बताओ कितना पैसा लगा देना चाहिए, 6 लाख रुपए आपको, 10 और 3, 7 लाख रुपए आपको इन्वेस्ट कर देने चाहिए। तो आप गिर के कहां पर आ जाओगे, 10 लाख से धड़ाम से 3 लाख पर। फिर पैसा आया, फिर गया, फिर आया, फिर गया, फिर छू गया, फिर से छू गया, फिर से आप इन्वेस्ट कर दो और वापस गिरकर जेड पर आ जाओ। फिर ऐसे ही कम हुआ, कम हुआ, गया गया, कम हुआ, कम हुआ, कम हुआ, 10,000 पे आगे छू गया, यानी जीरो लिमिट आपकी। बोले नीचे वाली लाइन को छू जाए, इसका मतलब कैश की आपके पास में शॉर्टेज पड़ने वाली है। शॉर्टेज पड़ने वाली है तो अब क्या करो, अब पैसे को विड्रॉ करो, मार्केटेबल सिक्योरिटीज को बेच दो और यहां पर वापस आ जाओ। तो हम क्या करेंगे, अगर अपर लिमिट छुएगा तो फिर हम अपना रिटर्न पॉइंट पे आ जाएंगे। कैसे, मार्केटेबल सिक्योरिटी में पैसा लगा दो, हमारे पास से पैसा खाली हो गया। अगर लोअर लिमिट को छुओगे तो क्या करोगे, लोअर लिमिट को छुओगे तो फिर मार्केटेबल सिक्योरिटीज खरीदी किस लिए थी, इसीलिए तो खरीदी थी कि कब जब जरूरत पड़े बेच देंगे, तो उन्हें यहां पर आप बेच देंगे, पैसा आ जाएगा। फिर आ गया, फिर आ गया, फिर आ गया, छू गया तो क्या करो, मार्केटेबल सिक्योरिटीज खरीद लो, पैसा कम हो गया, नीचे आ गया, नीचे आ गया, छू गया, नीचे वाले को छू गया तो क्या करो, मार्केटेबल सिक्योरिटीज को बेच दो और अपना पैसा विड्रॉ कर लो और यहां पर वापस आ जाओ। तो यह है हमारे पास मिलर एंड और मॉडल। ये कहता है हमारे पास ओ, एच और जेड तीन लिमिट है। जेड रिटर्न पॉइंट को रिप्रेजेंट करता है, ये लोअर लिमिट है, ये हायर लिमिट है। इनके बीच में पैसा घूमता रहे कोई दिक्कत नहीं है। अगर अपर लिमिट को छुएगा तो सिक्योरिटीज को खरीद लो। खरीद के क्या करेंगे, पैसा खत्म हो जाएगा आपके पास, फालतू पैसा था ना, कहां पर वापस आना है, रिटर्न पॉइंट पर। और अगर कभी आप लोअर पॉइंट को छू जाओ तो इसका मतलब आपके पास पैसा कम है, तो आपको मार्केटेबल सिक्योरिटीज को बेचकर वापस रिटर्न पॉइंट पर आ जाना है। इस तरह से मिलर एंड और मॉडल ने अपनी कंट्रोल लिमिट बनाई। तो मिलर एंड और मॉडल कहता है कि हम net cash flow is completely this model limit set for the limit may consist of these limit may consist of H as upper limit, Z as return point and 0 as lower limit. When the cash balance reach at upper limit, upper limit में पहुंचेगा तो क्या करोगे, H से Z पर वापस आ जाओगे। तो H में से Z minus करो, H 10 lakh है और Z मान लो 3 लाख है, तो 7 लाख रुपए इन्वेस्ट कर दो मार्केटेबल सिक्योरिटीज में। जब लोअर लिमिट पे पहुंचोगे तो क्या करोगे, तो मार्केटेबल सिक्योरिटीज को कैश में कन्वर्ट करो, उन्हें बेच दो, ठीक है, कितना, जिससे आप जेड पे वापस पहुंच जाओ। और अगर आप एच से अगर आप इस सब के बीच में कहीं घूम रहे हो, ना ऊपर वाली लिमिट छुई ना नीचे वाली, तो कोई दिक्कत नहीं है। तो अगर आप एच और जेड के बीच में कहीं घूम रहे हैं या जेड और जीरो के बीच में कहीं घूम रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं, छूने नहीं चाहिए बस एच और जीरो को। तो अगर आप इनके बीच में घूम रहे हैं तो फिर आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, आपके पास सफिशिएंट कैश है और सब कुछ ओके रिपोर्ट चल रही है। तो ये जो बाउमल मॉडल है इसके ऊपर एक आध क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। BBQ 33 last question हमारा। VK company है total cash disbursement amounting 22,50,000 in the year 2070, पूरे साल का बता दिया, ये हो गया U, annual requirement of cash, and maintain a separate account for disbursement. Company has administrative and transaction cost on transferring cash to disbursement account 15 rupees per transfer. ये आपकी ट्रांसफर कॉस्ट हो गई P। Return marketable securities पे 12% पर एनम है, ये आपके पास हो गया S, 12% को हम 0.12 से दिखाएंगे। तो optimum transfer size under root 2 UP divide by S, इसे सोल्व करा, इतना कैश हमारे पास हो गया। इसके अलावा ना एक एवरेज कैश और पूछ लेता है कि भाई एवरेज कैश बताओ। तो एवरेज कैश कैसे निकाला जाता है, बच्चे कंफ्यूज होते हैं इसमें। जैसे मान लो 23,717 आपका ऑप्टिमम ट्रांसफर साइज आ गया कि एक बार में इतना पैसा निकालो। अब देखो होगा क्या, आपने 23,717 निकाले, एटीएम से निकाल लिए, सिक्योरिटी से निकाल लिए, पैसा निकल गया जी। उसके बाद में कम होते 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 ये जीरो हो जाएंगे, फिर से निकालोगे, फिर कम होते होते ये जीरो हो जाएंगे। तो आपके पास मैक्सिमम कितना पैसा रहेगा, 23717 जब आपने विड्रॉ किया। मिनिमम पैसा कितना रहेगा, जीरो। तो maximum plus minimum divided by 2, तो आपके पास एवरेज कैश कितना हो गया, 23717 11859, ये आपके पास एवरेज कैश हो गया। तो होता क्या है, स्टडी मैट में या आरटीपी में कई जगह लिखा हुआ आता है एवरेज कैश के लिए हाफ ऑफ 23717। तो बच्चा कहता है सर ऑप्टिमम कैश का हाफ क्यों किया? तो बेटा ऑप्टिमम कैश का हाफ क्यों इसलिए किया है क्योंकि मैक्सिमम 23717 है, मिनिमम जीरो है, डिवाइड बाई 2 है। तो आप 23717 प्लस 0 डिवाइड बाई 2 करो या 23717 को 2 से डिवाइड करो, बात एक ही है, जीरो की कोई वैल्यू नहीं होती यहाँ पर। तो एवरेज कैश में जितना भी ऑप्टिमल ट्रांसफर साइज है उसको 1/2 कर देंगे, काम खत्म हो जाएगा। ये हमारे आज 2 चैप्टर खत्म हो गए हैं, बहुत बढ़िया आप लोग काम कर रहे हैं, एक बार हो जाए ताली, बहुत ही बढ़िया, 2 चैप्टर खत्म कर लिए हैं। कल हम लोग करेंगे मैनेजमेंट ऑफ वर्किंग कैपिटल, जिससे 10 नंबर का क्वेश्चन हर अटेम्प्ट में आ ही आ जाता है, और फिर रेशो एनालिसिस और कैपिटल बजटिंग। अगले 3 सेशन बहुत इंपॉर्टेंट हैं, आप मान के चलिए अगले 3 सेशन से 20 से 25 नंबर का पेपर आपका बन ही जाएगा। तालियां हो जाए भाई, बहुत ही बढ़िया काम किया। देखो 2.5 घंटा हो गया, मेरी वही चाय चल रही है, अब खराब भी हो गई।
पढ़ाने में चाय पीनी भूल गया मैं। ओके जी, अब आप लोगों को करना क्या है बताइए। आप लोगों को ये क्वेश्चन जो इसमें देखे हैं वो राइटिंग में करने हैं। कल हम लोग वर्किंग कैपिटल करेंगे, परसों रेशो, और उसके बाद में कैपिटल बजटिंग, उसके बाद में आपके मतलब समझिए कि दी एंड की तरफ हम पहुंच जाएंगे। बहुत ही बढ़िया। ओके जी, तो फिर आप लोगों से मुलाकात होगी कल शाम 5 बजे, जब हम करेंगे मैनेजमेंट ऑफ वर्किंग कैपिटल। सभी को टाटा बाय बाय।